नमस्कार दोस्तों, मैं अवधेश भारद्वाज मां शारदे को नमन करते हुए Pathshala Classes के इस डिजिटल मंच पर एक बार पुनः आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, आप देख चुके हो कि आपने दोनों पारियों का पेपर देखा, पहला भी देखा और अब भी देखा। अब का जो लेवल है वो थोड़ा ठीक है, अच्छे लेवल के इसके अंदर प्रश्न आए थे और अच्छे लेवल के इसके अंदर प्रश्न आए थे। और जहां तक अगर हम बात करें प्रश्नों की, तो आपने जो करंट अफेयर की जो बुक्स देखी थी, क्लासेस देखी थी, पॉलिटिकल की जो क्लास देखी थी, मैंने पांच पांच क्लास ली थी। कल एक मैंने मैराथन करंट की आपसे क्लास भी ली थी और आपने उस क्लास के अंदर देखा कि शायद एक या प्रश्न दो प्रश्नों को छोड़ दे तो लगभग जितने भी सारे प्रश्न हैं वो कल की आपकी मैराथन क्लास से आए थे। करंट की जो रात को क्लास हुई थी सात बजे की, लगभग उसके अंदर मैंने पांच सौ से ज्यादा प्रश्न आपको कराए थे। एक या दो प्रश्न को छोड़ दे तो लगभग सभी जो आपके प्रश्न है वो कल की मैराथन क्लास से आपको देखने को मिले थे। अब आपका Paper Solution का टाइम है, तो सबसे पहले पॉलिटी और करंट अफेयर के जितने भी प्रश्न आए हैं उन पर हम चर्चा करेंगे, उनको हम समझेंगे और इसके उपरांत बाकी सभी सब्जेक्टों के एक एक करके आप यहां पर देखोगे। तो आइए शुरुआत करते हैं सबसे पहले करंट और पॉलिटी के प्रश्नों की। करंट और पॉलिटी के अगर प्रश्नों की अगर हम बात करें तो इसके बाद देखें तो देखिएगा, प्रश्न को निकालिए भैया एक एक प्रश्न को। और अगर प्रश्नों की बात करें तो देखिएगा इसमें अगर पॉलिटी और करंट के अगर हम प्रश्नों की चर्चा करें तो सबसे पहला जो प्रश्न संख्या है वो है प्रश्न संख्या पांच। और प्रश्न संख्या पांच में आपसे पूछा गया है, आप इन सभी प्रश्नों को हमारी क्लास के अंदर देख सकते हो जो हमने करंट अफेयर की जो एक मैराथन क्लास ली थी, एज इट इज प्रश्न आपके सामने आए हैं। जैसा कि आप देख रहे हो, रिलायंस इंडस्ट्रीज जो आपकी है लिमिटेड द्वारा भारत का प्रथम, इसको इसका पेन चेंज करो थोड़ा, भारत का जो प्रथम, भारत का प्रथम मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क कहां पर विकसित किया जाएगा? मैंने कल की क्लास में आपको बताया था कि ये तमिलनाडु में विकसित किया जाएगा। कहां? तमिलनाडु में। और तमिलनाडु की बात करें तो तमिलनाडु में कहां पर? चेन्नई के अंदर। और इसमें किसके द्वारा विकसित किया जा रहा है? तो ये रिलायंस के द्वारा विकसित किया जा रहा है। तो इसका सही आंसर होगा डी। अगला प्रश्न की चर्चा करें तो अगला प्रश्न है आपका प्रश्न संख्या चौदह। तो चौदह नंबर प्रश्न पर जाओ भाई।
प्रश्न संख्या 14, और ये देखिएगा प्रश्न संख्या 14, ग्राम सभा की एक वर्ष में न्यूनतम बैठक होना अनिवार्य है। मैंने आपको क्लास के अंदर खूब बताया था कि जो आर्टिकल हमारा 243 ए है, आर्टिकल 243 ए ये कहता है कि ग्राम सभा की एक वर्ष में कम से कम दो बैठक न्यूनतम होनी चाहिए। अधिकतम तो राज्य विधानमंडल कितनी भी कर सकता है, लेकिन आर्टिकल 243 ए या आप कह सकते हो कि संविधान हमारा ये कहता है कि कम से कम इसकी दो बैठक आयोजित होनी चाहिए एक वर्ष के अंदर। तो सही विकल्प क्या होगा? डी होगा। अगला प्रश्न की चर्चा करें तो अगला जो आपका प्रश्न है वो है प्रश्न संख्या 25। बार बार यह प्रश्न आया था कि इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना, बहुत बार मैंने आपको क्लास के अंदर बताया था कि ये शुरुआत इसकी कब की गई। आपसे प्रश्न पूछा जाएगा कि इस योजना की शुरुआत कब की गई, तो इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना की बात करें तो इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना जो शुरू की गई वो 9 सितंबर 2022 को की गई। कब की गई थी? 9 सितंबर 2022 को की गई थी। अगर इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना की बात करें तो ये योजना है क्या? तो मैंने आपको बताया था कि इस योजना के माध्यम से जो शहरी क्षेत्र है उन शहरी क्षेत्रों के जो लोग हैं उनको 100 दिन का रोजगार प्रदान किया जाएगा। और इसकी जो शुरुआत की गई वो राजस्थान के जयपुर जिले से की गई थी। ये भी आपको याद रखना है कि इसकी शुरुआत भी जयपुर जिले से की गई। तो इसका जो सही विकल्प होगा वो 9 सितंबर 2022 होगा। अगला प्रश्न आपके सामने, और अगला प्रश्न है आपके सामने प्रश्न संख्या 37, और ये आपका प्रश्न संख्या 37 ये साइंस एंड टेक्नोलॉजी का है, है तो करंट का ही प्रश्न। और इसके अंदर पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा भारत का प्रथम निजी क्षेत्र का विकसित रॉकेट है। तो देखिएगा, अगर आपसे निजी क्षेत्र का प्रथम विकसित रॉकेट की बात करें तो यह है आपका विक्रम एस एटीन। कौन सा है? विक्रम एस एटीन। ये निजी क्षेत्र का भारत का पहला रॉकेट है। तो इसका सही आंसर होगा बी, ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद अगला प्रश्न है आपका आर्टिकल इकतालीस, फोर्टी वन, आर्टिकल इकतालीस, हाँ जी आर्टिकल इकतालीस फोर्टी वन इस साइड है। और देखिएगा इसके अंदर पूछा गया है, मैं बार बार आपसे क्लास के अंदर कहता था कि ये आर्टिकल एग्जाम के अंदर बहुत बार पूछा जाता है। मैंने कई बार आपसे कहा था कि बड़ा इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, आपको इसको याद करना है। कौन सा आर्टिकल था कि संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राज्यपाल विधानमंडल द्वारा पारित किसी विधेयक को राष्ट्रपति की स्वीकृति हेतु सुरक्षित रख सकता है। तो मैंने आपको बताया था ये आर्टिकल कौन सा है, 200, यानी आर्टिकल 200 के माध्यम से राज्यपाल को यह शक्ति प्रदान की गई है कि वह किसी भी विधेयक को, अब विधेयक कौन सा होगा, तो या तो वह विधेयक उच्च न्यायालय की जो सीमाएं हैं, जो शक्तियां हैं, उनको कम करने वाला होगा, या फिर वो नीति निर्देशक तत्वों से संबंधित होगा, या वह संविधान के उपबंधों के खिलाफ होगा। तो ऐसे विधेयक को राज्यपाल राष्ट्रपति की स्वीकृति के लिए आरक्षित रख सकता है और इसका उल्लेख, यानी ऐसी शक्ति जो राज्यपाल को दी है वो आर्टिकल 200 के अंदर दी है। और आर्टिकल 201 के माध्यम से राष्ट्रपति को यह अधिकार है कि वह उस विधेयक पर कोई निर्णय ले सकता है, अनुमति देने से मना कर सकता है, उसे पुनर्विचार के लिए भेज सकता है। तो ये आपको दोनों आर्टिकल याद रखने हैं। हो सकता है कल आपसे आर्टिकल 201 के बारे में पूछ ले, तो इसका सही विकल्प होगा सी। अगला प्रश्न है आपका आर्टिकल बयालीसवां नंबर का प्रश्न, इससे ऊपर वाला ही है। और <clears throat> देखिएगा, ये आपके बहुत ही अच्छा प्रश्न पूछा गया है कि पंचायती राज संस्थाओं के लिए दलीय निर्वाचन की अनुशंसा कौन सी समिति ने की थी। आपको याद होगा मैं आपसे कहता था कि अशोक मेहता समिति ने कौन कौन सी सिफारिशें की थी। तो अशोक मेहता समिति ने जो सिफारिशें की थी उस समिति में एक सिफारिश ये थी कि भाई जो राजनीतिक दल है, जैसे बीजेपी है, कांग्रेस है, बसा बसपा है, सपा है, आरएलपी है, इनको भी पंचायतों के चुनाव में भाग लेना चाहिए। इनसे होगा क्या, तो इनसे लोगों में एक इंटरेस्ट डेवलप होगा। तो ऐसी बात जो समिति ने की थी वो समिति कौन सी थी, अशोक मेहता समिति। और अशोक मेहता समिति का गठन कब किया, तो इस मेहता समिति का गठन सतहत्तर अठहत्तर में किया था, मोरारजी देसाई की जब सरकार आई थी। तो इसका सही विकल्प क्या होगा, ए होगा, यह आपको याद रखना है। इसके बाद अगला प्रश्न है आपका 43, इसके नीचे वाला ही अगला प्रश्न है, भारत के अंतरिक्ष कार्यक्रम के जन्मदाता किसे माना जाता है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है। तो भारत के अंतरिक्ष कार्यक्रम के जो जन्मदाता माना जाता है वो डॉक्टर विक्रम भाई, विक्रम साराभाई को माना जाता है। किनको? डॉक्टर विक्रम साराभाई को माना जाता है। तो सही इसका जो विकल्प होगा वो विकल्प होगा आपके ए। इसके बाद अगला आपका प्रश्न आता है 44, और 44 के अंदर यह पूछा गया है आपसे 44, ये आगे निकल गए, हाँ ये देखिएगा 44 ये है कि भारत की संसदीय प्रणाली में शून्य काल का आशय क्या है। अब देखिए शून्य काल का आशय यह है कि वह ठीक समय जब प्रश्न काल समाप्त होता है, यानी प्रश्न काल के ठीक बाद का जो समय होता है वो शून्य काल होता है। इस शून्य काल के अंदर मंत्रियों के द्वारा या आप कह सकते हो कि जो लोकसभा के जो सदस्य होते हैं या संसद के जो सदस्य होते हैं उनको प्रश्न पूछने की आजादी होती है, वो प्रश्न पूछ सकते हैं। तो यहां पर आप देखिएगा, यहां पर जो पूछा गया है कि शून्य काल का मतलब क्या है, तो शून्य काल का मतलब यह है कि वो आपके वह ठीक समय जब प्रश्न काल क्या होता है, समाप्त होता है, उसके ठीक बाद का समय क्या कहलाता है, शून्य काल कहलाता है। तो इसका सही विकल्प होगा ए, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है आपका 47, और 47 के अंदर रूडा के बारे में पूछा गया है कि रूडा है क्या। कल आपको मैं एक प्रश्न करा था रात को, आपको ध्यान हो कि जो अलवर के अंदर एक जो पहला यानी बाजार ड्राफ्ट क्राफ्ट बाजार का अभी जो रूडा ने आयोजन किया था, मैं कल आपको बता रहा था, तो मैंने आपसे कहा था कि भाई रूडा है क्या, तो मैंने आपको बताया था कि रूडा एक गैर कृषि क्षेत्र का क्या है, यानी एक संस्था है, और इस संस्था की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ पिचानवे में, और इसका काम क्या है कि जो गैर कृषि उत्पाद है उन उत्पादकों को यानी क्या करना, यानी अच्छे लेवल पर लाना, उनका विकास करना, ये रूडा का काम है। और कल मैंने आपसे कहा था कि भाई अलवर के अंदर जो क्राफ्ट जो बाजार लगाया है वो रूडा ने लगाया था, आपको याद आ रहा है? तो वो क्राफ्ट बाजार इस रूडा के द्वारा लगाए। तो रूडा का काम क्या है, तो गैर कृषि क्षेत्र का विकास करना, यानी जितने भी हमारे हस्तशिल्प है, इसके अलावा और भी कई प्रकार के जो उत्पाद है जो वहां के लोगों के द्वारा बनाए जाते हैं, उनको यानी ये क्या करता है, प्रोत्साहित करता है। तो ऐसा जो कार्य रूडा के द्वारा किया गया। इसके बाद अगला जो आपका प्रश्न आता है वो प्रश्न है आपका 54, प्रश्न संख्या 54, और बहुत ही अच्छा प्रश्न पूछा गया। देखिए 54 में आपको थोड़ा सा इसने चौंकाया है। चौंकाया कैसे है कि देखिए मैंने भी थोड़ी यहां पर गलती की थी जब मैंने आपको पढ़ाया था, तब मैंने आपसे यह कहा था कि भाई ये जो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय जयपुर में स्थापित किया है, ये तो मैंने आपको बता दिया, लेकिन मैं आपको ये नहीं बता पाया कि जयपुर में कहां स्थापित किया है। अब इसने क्या किया, ऑप्शन में जयपुर नहीं दिया, इसने ऑप्शन में जयपुर नहीं दिया, जोधपुर दिया, किशनगढ़ दिया, अलवर दिया और बगरू दिया। अब मैंने आपसे ये तो कहा था कि भाई जयपुर में इसको स्थापित किया है, अब जयपुर में कहां, तो इसने वो चीज बता दी जयपुर में कहां पर, तो बगरू में। अब अगर आपने थोड़ा सा दिमाग लगाया होगा तो जैसे जयपुर ऑप्शन में नहीं था तो आप ये सोच सकते हो कि जयपुर के आसपास की जगह यहां पर कौन सी दिख रही है, तो बगरू दिख रही है। तो सही आंसर कौन सा होगा इसका, तो इसका सही आंसर आपके कौन सा होगा, बगरू होगा, यानी बी इसका करेक्ट आंसर होगा, ये आपको याद रखना है। इसके बाद अगला प्रश्न आपका पैंसठवें नंबर का प्रश्न, अगर आपने क्लास ली होगी मेरी करंट अफेयर की, मैंने सिर्फ ज्यादा नहीं पढ़ाया करंट अफेयर, तीन या चार दिन आपको पढ़ाया था और लगभग मैंने आपको 700-800 प्रश्न कराए थे। पहला ही प्रश्न पहली क्लास का मैंने आपको ये कराया था, अगर आपको याद हो तो सिक्सटी सिक्स नंबर प्रश्न है कि भाई best destination in India silver outlook travel award 2022 में किस किले को नवाजा गया? तो ये आपका जो किला है ये है आपका कुंभलगढ़ का किला। करंट अफेयर में कराया था कि नहीं कराया था? आप सच बताओ, आपको मैंने प्रश्न कराया था या नहीं कराया था? कराया था। आपको अगर आपने क्लास ली होगी तो आपको जरूर पता होगा कि ये किसको नवाजा गया है, तो कुंभलगढ़ को। सही आंसर होगा इसका बी। इसके बाद अगर हम बात करें तो प्रश्न संख्या छियासठ, प्रश्न संख्या छियासठ है कि 2024 के ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों की मेजबानी कौन करेगा? तो ओलंपिक खेलों की जो मेजबानी करेगा वो आपका पेरिस करेगा। कौन करेगा? पेरिस के अंदर 2024 के ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल क्या होंगे? आयोजित होंगे। इसके बाद अगला जो आपका प्रश्न आता है वो है आपका प्रश्न संख्या आपके है तिरासी, तिरासी और प्रश्न संख्या तिरासी के अंदर आपसे पूछा गया है कि भारत के किस राज्य में अड़सठवीं नेहरू ट्रॉफी बोट नौका रेस आयोजित की जाएगी? तो देखिए ये जो आयोजित की जाएगी ये आपके केरल के अंदर आयोजित की गई है। कहां पर की गई भैया? केरल के अंदर। यहां पर एक झील है और उस झील का नाम मेरे को एग्जैक्ट याद नहीं आ रहा। उस झील के अंदर यानी ये यानी अड़सठवीं जो नेहरू ट्रॉफी जो बोट है इस रेस का क्या किया है यहां पर आयोजन किया है। तो केरल इसका सटीक आंसर होगा, ये आपको ध्यान रखना है। अगला है प्रश्न संख्या चौरासी। प्रश्न संख्या चौरासी की बात करें तो इसमें पूछा गया, देखिए भैया, भारत के प्रथम chief of defence general Bipin Rawat को मरणोपरांत किस सम्मान से सम्मानित किया गया? मैंने आपको एक प्रश्न कराया था, अगर आपको याद हो तो, कि देश के दूसरे सीडीएस कौन बने हैं, और तब मैंने आपसे वहां कहा था कि देश के दूसरे सीडीएस बने हैं अनिल चौहान, और मैंने आपसे कहा था कि पहले जो सीडीएस थे वो थे बिपिन रावत, और बिपिन रावत का हेलीकॉप्टर दुर्घटना में निधन हो गया। और उसके बाद मैंने आपको एक लाइन बोली थी, आपको याद हो तो, कि 2022 में इनको भारत सरकार के द्वारा पद्म विभूषण पुरस्कार से क्या किया गया है, सम्मानित किया गया है। तो इनका जो पुरस्कार कौन सा दिया गया, इनको पद्म विभूषण पुरस्कार दिया गया। तो सही विकल्प क्या होगा? सी होगा। कौन सा होगा? सी होगा। ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न, मार्च पिचासी नंबर का, और यह प्रश्न थोड़ा आपसे नहीं होगा क्योंकि ये एक दूसरे स्टेट का प्रश्न है, हालांकि इन्होंने इसको करंट से जोड़ दिया और ये तो मुझे भी पता नहीं था, ईमानदारी से कहूं तो इस प्रश्न का आंसर तो मुझे भी पता नहीं था। देखिए पूछा गया है कि मार्च 2022 में योगी आदित्यनाथ ने लगातार दूसरे कार्यकाल के लिए उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है, वह राज्य के कौन से नंबर के मुख्यमंत्री है? तो देखिए इसका सही जो आंसर है वो है आपका 33वें नंबर के। कौन से नंबर के? 33वें नंबर के। ये इसका सही आंसर होगा, यानी इसका सही विकल्प होगा ए। इसके बाद अगला जो आपका प्रश्न है वो है आपके सत्यासी नंबर का प्रश्न। देखिएगा सुबह वाले पेपर में और अब वाले पेपर में दोनों में लोकायुक्त से संबंधित प्रश्न पूछा गया है, जबकि लोकायुक्त आपके चैप्टर ही नहीं है। हालांकि उन्होंने आउट ऑफ सिलेबस ये प्रश्न दिया है। लोकायुक्त आपके चैप्टर यानी आपके सिलेबस के अंदर ये टॉपिक है ही नहीं, इन्होंने इसको जबरन यहां पर सुबह भी प्रश्न दिया और अब भी इन्होंने प्रश्न दिया है। तो भैया जो बच्चे कल एग्जाम देने जा रहे हैं वो एक बार लोकायुक्त जरूर पढ़ जाना, क्योंकि आउट ऑफ सिलेबस प्रश्न आए हैं। सुबह भी लोकायुक्त का प्रश्न आया कि लोकायुक्त की स्थापना कब की गई राजस्थान के अंदर, और अब भी आपसे पूछा गया कि राजस्थान के प्रथम लोकायुक्त कौन है। तो आप लोकायुक्त को पढ़ के चला जाना। हालांकि इन्होंने जब सिलेबस जारी किया था तो सिलेबस के अंदर लोकायुक्त कोई टॉपिक था ही नहीं, तो इसलिए क्लासों के अंदर मैंने लोकायुक्त को नहीं पढ़ाया। वजह यह रही, वरना यह प्रश्न भी आपका बाहर नहीं जाता, लेकिन मैंने पढ़ाया नहीं क्योंकि ये सिलेबस के अंदर था नहीं। तो आप अब जाओ तो एक बार लोकायुक्त पढ़ के जरूर जाना। देखिएगा यहां आपसे पूछा गया कि राजस्थान के प्रथम लोकायुक्त कौन है, तो प्रथम जो लोकायुक्त राजस्थान के थे वो थे आईडी दुआ। अगर आपसे यह पूछ ले कि राजस्थान के प्रथम उप लोकायुक्त, तो उप लोकायुक्त की बात करें तो राजस्थान के प्रथम उप लोकायुक्त वो थे आपके केपीयू मेनन। कौन से थे? केपीयू मेनन। तो आपको दोनों याद रखने। सही आंसर इसका क्या है? डी, आईडी दुआ, डी इसका सही आंसर है। अगर आपसे वो यानी उप लोकायुक्त के बारे में पूछ रहे तो उप लोकायुक्त कौन है आपके? केपीयू मेनन। इसका आपको विशेष याद रखना है। अगला जो आपका प्रश्न है वो है प्रश्न संख्या अट्ठासी, थोड़ा ऊपर कर दो, हाँ जी अट्ठासी। अब देखिएगा इसमें पूछा गया है, अब देखिए विधान परिषद भी आपके टॉपिक में नहीं है, विधान परिषद भी आपके टॉपिक में नहीं है, आपके जो टॉपिक में है वो है विधानसभा, लेकिन फिर भी इसने प्रश्न पूछा है। लेकिन चलो ये तो मैंने आपको क्लासरूमों के अंदर बता दिया था, बाकी विधान परिषद का भी आउट ऑफ सिलेबस पेपर है, क्योंकि यहां पर विधान परिषद सीधा उन्होंने जो दिया है सिलेबस के अंदर वो विधानसभा दिया था, लेकिन फिर भी इन्होंने पूछ लिया। लेकिन चलो ये तो मैंने आपको क्लासों के अंदर बता दिया था। देखिएगा विधान परिषद के सदस्यों का चुनाव किया जाता है, कैसे किया जाता है?
तो मैंने आपसे कहा था कि भाई अप्रत्यक्ष तो इनका, प्रत्यक्ष चुनाव तो इनका होता नहीं है। प्रत्यक्ष चुनाव का मतलब होता है कि जिसमें जनता खुद अपने बूथ पर जाकर वोट डालती है, ऐसा चुनाव प्रत्यक्ष चुनाव कहलाता है। लेकिन यहां पर जनता इनको मत देती नहीं है, तो जनता जब मत देती नहीं है तो चुनाव प्रत्यक्ष हुआ ही नहीं। तो फिर चुनाव कैसे होता है? तो अप्रत्यक्ष होता है। दूसरा सही है। तीसरा है, क्या नामांकन से होता है? नामांकन का मतलब इनको क्या मनोनीत किया जाता है? क्या नामांकन और मनोनीत एक ही शब्द है। अगर आप देखोगे तो नॉमिनेशन यानी नॉमिनेट, देखिए अंग्रेजी में शब्द को पकड़िए, नॉमिनेट या नॉमिनेशन, तो आप सभी को पता है कि राष्ट्रपति के द्वारा यहां पर एक बटा छह सदस्यों को मनोनीत किया जाता है, नॉमिनेट किया जाता है। तो दोनों बात सही है, यानी चुनाव अप्रत्यक्ष भी होता है और नॉमिनेट भी किया जाता है, अप्रत्यक्ष नहीं होता, प्रत्यक्ष नहीं होता। तो सही विकल्प होगा दो और तीन। क्या होगा? दो और तीन इसका सही विकल्प होगा, यानी बी इसका सही आंसर होगा। यह आपको याद रखना है। अगला प्रश्न आपके सामने, और अगला प्रश्न है आपके प्रश्न संख्या 103, और यह प्रश्न भाई रिपीट हुआ है। जो 103वां प्रश्न है ये सुबह भी और अब भी, सुबह भी सेम यही प्रश्न आया था और अब भी यही प्रश्न आया, प्रश्न रिपीट हुआ है वापस। और देखिएगा प्रश्न क्या पूछा गया है 103 में कि राजस्थान लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष या सदस्य के को कार्यकाल की समाप्ति से पूर्व किसके द्वारा हटाया जा सकता है। सिर्फ लैंग्वेज परिवर्तित हुई है, वहां पर सदस्य था, यहां पर अध्यक्ष और सदस्य हो गया। लैंग्वेज में परिवर्तन आया है, बाकी सब कुछ वही है। मैंने आपसे कहा था कि भाई लोकसभा के अध्यक्ष और सदस्यों को नियुक्ति भले ही राज्यपाल करता है, लेकिन हटाता कौन है? भारत का राष्ट्रपति। कौन हटाता है? भारत का राष्ट्रपति। राज्यपाल तो इनका सिर्फ निलंबन कर सकता है, इनको निलंबित कर सकता है। तो सही आंसर इसका होगा ए। कौन सा आंसर होगा? ए। ये आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न आपका 106 नंबर का प्रश्न, प्रश्न संख्या 106, प्रश्न संख्या 106, और प्रश्न संख्या 106 के अंदर देखिएगा, इसमें पूछा गया है कि राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष कौन थे। देखिएगा राज्यों के पुनर्गठन के लिए एक आयोग का गठन किया गया, उस आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर फजल अली इसके क्या थे? अध्यक्ष थे। ये आपको ध्यान रखना है। उन्नीस सौ तिरपन में ये आयोग बनाया था, इसकी रिकमेंडेशन के बाद ही राज्यों का पुनर्गठन हुआ, सातवां संविधान संशोधन हुआ और उसके उपरांत कुछ परिवर्तन किए गए। तो इसका सही आंसर होगा बी, यानी फजल अली। ये आपको याद रखना है। तो ये भी आपका जो प्रश्न है थोड़ा सा यानी आउट ऑफ कवरेज है। इसके बाद अगला प्रश्न आता है प्रश्न संख्या 114, प्रश्न संख्या 114, और प्रश्न संख्या 114 में आपसे पूछा गया है कि गोवा में आयोजित, कहां गया भाई, हाँ, गोवा में आयोजित आईएफएफआई भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह 2022 में किसे वर्ष का भारतीय फिल्म व्यक्तित्व घोषित किया गया? तो इन्हें किया गया चिरंजीवी को। किन्हें घोषित किया गया? चिरंजीवी को। ये 9 दिन का एक कार्यक्रम हुआ था। इस कार्यक्रम के अंतर्गत चिरंजीवी को यानी क्या किया गया, यानी इसका क्या बनाया गया था, यानी भारतीय फिल्म व्यक्तित्व घोषित किया गया था। यानी इंटरनेशनल फेस्टिवल पर इनको यानी पर्सनालिटी ऑफ द ईयर यानी इससे सम्मानित किया गया। तो सही इसका जो आंसर होगा वो ए होगा। अगला है 115, और देखिएगा कल यहां से फिर प्रश्न उठेगा, 115 से कल प्रश्न आएगा। देखिए यहां प्रश्न क्या पूछा है कि मनरेगा के अंतर्गत न्यूनतम कितने दिनों का रोजगार प्रदान किया जाता है? तो न्यूनतम की बात करें तो न्यूनतम कितना किया जाता है? 100। और अभी वर्तमान में कितना किया जा रहा है? तो 125। ये भी आप ध्यान रखना। हो सकता है आपसे ये पूछ ले कि बताइए वर्तमान में मनरेगा के तहत कितना दिन का रोजगार प्रदान किया जा रहा है, तो वर्तमान में 125, लेकिन न्यूनतम कितना किया जाता है? 100 दिन। कितना? 100 दिन। तो सही आंसर क्या होगा? तो सही आंसर होगा आपका 100। ये आपको याद रखना है, डी विकल्प इसका सही होगा। 116, प्रश्न संख्या 116, थोड़ा सा ऊपर करिए, हाँ 15 में डी, 116, आगे बढ़िए थोड़ा सा, हाँ जी 116, प्रश्न संख्या 116। और देखिएगा राजस्थान शुभ शक्ति योजना, राजस्थान शुभ शक्ति योजना का लाभान्वित समूह है। देखिए ये जो राजस्थान शुभ शक्ति योजना है इसका जो संबंध है वो है श्रमिक परिवार की जो लड़कियां और जो महिलाएं हैं उनकी पढ़ाई के लिए, उनके विवाह के लिए सरकार के द्वारा कुछ आर्थिक सहायता दी जाती है। तो ऐसी जो योजना है वो राजस्थान शुभ शक्ति योजना है, जो आर्थिक रूप से जो कमजोर लोग हैं उनकी बच्चियों के लिए, उनकी बेटियों के लिए पढ़ाई के लिए और उनके विवाह के लिए सरकार के द्वारा जो आर्थिक राशि मुहैया कराई जाती है वो राजस्थान शुभ शक्ति योजना के तहत कराई जाती है। ये आपको याद रखना है। इसके बाद अगला जो आपका प्रश्न आता है दोस्तों, वो अगला आपका प्रश्न आता है प्रश्न संख्या एक सौ, प्रश्न संख्या 136, प्रश्न संख्या 136, प्रश्न संख्या 136।
हाँ जी, 7 से 8 अक्टूबर 2022 को किस शहर में, रात का प्रश्न याद करो, रात को क्लास ली हो तो रात वाली क्लास याद करो। ये प्रश्न एज इट इज एग्जाम में डिट्टो यूं ही छप के आया, एक शब्द भी परिवर्तित नहीं हुआ है, यानी एक शब्द भी इसमें परिवर्तन नहीं किया गया है। रात वाली क्लास में जैसा था ऐसा की ऐसा ही आया है। क्या है, 7 से 8 अक्टूबर 2022 को किस शहर में इन्वेस्ट राजस्थान समिट का आयोजन किया गया था? तो इन्वेस्ट समिट का आयोजन किया गया था कहां पर? जयपुर के अंदर, और ये 2 दिन के लिए किया गया था, मैंने आपको एक खूब बताया था। अगला प्रश्न एक सौ अड़तीस, एक सौ सैंतीस, रात वाली क्लास याद करो, एक भी दो, एक या दो प्रश्न को छोड़ दो तो सारे प्रश्न रात वाली क्लास से आए करंट अफेयर की से। देखिएगा, ये मैंने आपको खूब कराया था कि राजस्थान के किस मेडिकल कॉलेज में पीडियाट्रिक्स एंड नियोनोटोलॉजी संस्थान की स्थापना की जाएगी। मैंने आपसे खूब कहा था अजमेर का जो आपका जेएलएन हॉस्पिटल है, कौन सा? अजमेर का जो जेएलएन हॉस्पिटल, जवाहरलाल नेहरू जो हॉस्पिटल है, उस हॉस्पिटल के अंदर की जाएगी। यानी सही इसका आंसर क्या होगा? सी होगा, ये आपको पता होना चाहिए। आरटी 138, अगला प्रश्न है 138, प्रश्न संख्या 138। और देखिएगा प्रश्न संख्या 138 की अगर हम बात करें तो राज्यपाल द्वारा राज्य की विधान परिषद में कितने सदस्य मनोनीत किए जाते हैं? अभी मैंने आपको बताया था कि राज्यपाल द्वारा जो सदस्य मनोनीत किए जाते हैं वो एक बटा छह किए जाते हैं। कितने किए जाते हैं? एक बटा छह सदस्य राज्यपाल द्वारा मनोनीत किए जाते हैं। हालांकि ये प्रश्न आउट ऑफ सिलेबस है क्योंकि आपके सिर्फ विधानसभा था, विधान परिषद आपके सिलेबस के अंदर नहीं था, लेकिन लोकायुक्त और विधान परिषद से जो प्रश्न दिए गए हैं वो दोनों की दोनों प्रश्न आपके आउट ऑफ सिलेबस है, लेकिन फिर भी आपको ये क्लासों के अंदर मैंने बताए हैं तो इसलिए आपका गलत नहीं होना चाहिए, बिल्कुल भी गलत नहीं होना चाहिए। अगला प्रश्न आपका प्रश्न संख्या 147, और ये मौलिक अधिकारों से संबंधित ये प्रश्न है 147, 147। देखिएगा, मौलिक अधिकारों के हनन होने पर प्रभावित व्यक्ति रिट याचिका पेश कर सकता है। आप सभी को पता है कि रिट जारी करने की शक्ति किन किन के पास है, तो मैंने आपको बता रखा है कि आर्टिकल 32 के तहत सुप्रीम कोर्ट के पास और आर्टिकल 226 के तहत उच्च न्यायालय के पास, यानी हाई कोर्ट और उच्च न्यायालय दोनों ही रिट जारी कर सकते हैं। तो सही विकल्प कौन सा होगा? सी होगा। अब देखिए, आपको मेरी एक सलाह है, जो बच्चे कल एग्जाम देने जा रहे हैं और जो बच्चे 11 तारीख को एग्जाम देने जाएंगे, उन बच्चों से मेरी एक सलाह है, एक निवेदन है कि एक तो आप संविधान सभा वाला जो मैंने आपको टॉपिक पढ़ाया है वह उसको पढ़कर जाइए। एक आप मौलिक अधिकारों को पढ़कर जाइए, एक आप चारों आयोगों को पढ़कर जाइए, एक लोकायुक्त को पढ़कर जाइए, विधानसभा को पढ़कर जाइए, राज्यपाल को पढ़कर जाइए, इनको तो और पंचायती राज को, इनको कम से कम आप पढ़कर जाइए। इनको पढ़कर जाओगे तो आपके सारे प्रश्न एग्जाम के अंदर मिल जाएंगे। करंट के लिए आपको मेरी रात वाली यानी चार पांच क्लास है मेरी यूट्यूब पर करंट अफेयर से संबंधित, जो मैंने अभी लेटेस्ट ली है, पांच क्लास है करंट अफेयर की, उन पांचों क्लासों को आप पढ़ जाइए, आपके पंद्रह में से दस से बारह प्रश्न आपको मिल जाएंगे। इसी के साथ अब आप कला और संस्कृति राजस्थान की उनसे संबंधित जो प्रश्न है उनको आप करिएगा। धन्यवाद।
नमस्कार दोस्तों, नमस्कार। मैं सुरेश देवंदा पाठशाला के इस यूट्यूब पे आप सभी का हार्दिक अभिनंदन, स्वागत। आशा करते हैं, उम्मीद करते हैं बहुत अच्छा पेपर हुआ होगा। और देखो अपना तो राजस्थान जी के तो जैसे ही कराते हैं बच्चे कहते हैं गुरुजी बहुत इजी है, और यार इजी आ भी रहा है, इसमें कोई दो राय नहीं है। अब एक आधा क्वेश्चन की तो कह नहीं सकते, बाकी जो दसवीं क्लास का बच्चा है वो भी राजस्थान जीके के सारे कर सकता है। तो शुरुआत मैं करता हूं क्वेश्चन नंबर दो से। कहाँ है राजस्थान के जिलों में से कितने जिले मरुस्थलीय है? ये बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि सर मरुस्थलीय जिले कितने हैं। तो देखो अगर यहां पूछता मरुस्थलीय जिले है ना, तो इनकी संख्या है बारह मरुस्थलीय जिले। एक और आता है सिरोही, लेकिन वो मरुस्थल में नहीं आता है, वो मरुस्थल में नहीं आता है, ये ध्यान रखना, वो मरुस्थल में नहीं आता है, ठीक है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बारह। ये तो विटामिन का, तो विटामिन की कमी से ये तो उसका आ गया तेरह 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 क्वेश्चन ये रहा। तेरहवें नंबर का क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सा राजस्थान का अक्षांशीय विस्तार है? राजस्थान का अक्षांशीय विस्तार, शायद मुझे लगता है कि ये राजस्थान के हर पेपर के अंदर ये क्वेश्चन आता है। अक्षांशीय विस्तार कितना है? ये है तेईस डिग्री से जीरो तीन सेकंड उत्तर एवं तीस डिग्री से बारह सेकंड उत्तर, ठीक है, यानी डी इसका राइट उत्तर है, ठीक है। नेक्स्ट चलाना भाई, क्वेश्चन नंबर आ जाओ सत्रह। क्वेश्चन नंबर सत्रह, एक बार सेशन को शेयर कर दो भाई फटाफट, ताकि सभी बच्चों के पास इसका फटाफट सॉल्यूशन कर सके।
देखिए यह है थार मरुस्थल में ढांड के नाम से कौन सा जाना जाता है? तो ध्यान रखना दोस्तों, चंद्राकार बालू का स्तूप में गर्त, इसका पहला उत्तर जो है ये बिल्कुल राइट है, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर है 20, क्वेश्चन नंबर कौन सा है? आजा यार भाई, ये रहा। एक जलीय परितंत्र है, हाँ, उत्पादकता का सीमा कारक है, तो वायु है, प्रकाश है, जल है और मृदा, चार ऑप्शन आए थे। इसके अंदर आपका जो ऑप्शन है ये किसका कर दिया, ये साइंस का है यार, मैं बता रहा हूँ 20, तू बता रहा है कौन सा यार, मैं भी देख रहा हूँ साइंस का क्वेश्चन मेरे को, हाँ अपना हिस्ट्री का मास्टर साइंस में कहाँ घुस गए, मेरे तो संपटिया आउट हो गया। <laughs> देखो प्रसिद्ध चित्रकार साबुद्दीन चित्रकार, चित्र किस चित्रकला किससे संबंधित है, कौन सी शैली से है? साबुद्दीन है वो। देखो अब इसको हम नहीं कह सकते, देखो पेपर की फोटोकॉपी लगी है ना, ढूंढार, ढूंढार थोड़ी है ये, ढूंढाड़ है, लेकिन भाई साहब उसका क्या कर सकते हैं, कुछ नहीं कर सकते, बॉस है अपना वो मेवाड़। साहबुद्दीन मुगल शैला, मुगल जो शैली है ना, इसके ऊपर बहुत अच्छी तरह से ढंग से प्रभाव डाला है। क्वेश्चन नंबर आप आ जाओ साहब 22 पे, कहाँ है? जानकी लाल किस लोक कला से संबंधित है? सब जानते हैं जानकी लाल जो है वो भांड है, वो बहरूपिया है, स्वांग्य कला से है, स्वांग्य ये भीलवाड़ा से है जानकी लाल जी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 33 निकालो साहब, 33, क्वेश्चन नंबर 33, क्वेश्चन नंबर 33, वेरी गुड। 32 का है ये रहा, रहने दो। निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म गलत सुमेलित है? गलत बताना है। देखो शाहपुरा से रामचरण जी बिल्कुल सही है, ठीक है, खेड़ापा से रामदास जी बिल्कुल सही है, और सिंगतल से हरि, ये गलत है भाई, यहाँ पे ध्यान रखना हरि रामदास जी आएगा, क्या आएगा? हरि रामदास जी आएगा, हरि रामदास जी आएगा, और रेण से दरियाव जी सही है, तो इसका उत्तर क्या आएगा? सी आएगा, ठीक है, क्योंकि गलत पूछ रहा है ये। अगला क्वेश्चन देखो, हरि रामदास जी हो गया, सही है। नेक्स्ट चलो क्वेश्चन नंबर 38, क्वेश्चन नंबर 38 आज नहीं लगी क्या मेरा? अरे कल लगी थी उसमें यह सारे क्वेश्चन, टेंशन क्यों ले रहा है यार? अब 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 बताओ गुरुजी इतने इजी भी आते हैं क्या? ये देखो इजी इजी हैं सारे। काली मिट्टी के बर्तनों के लिए कौन सा स्थान प्रसिद्ध है? काली मिट्टी के लिए सबसे जो प्रसिद्ध है वो कौन सा है? सवाई माधोपुर है। कौन सा है? सवाई माधोपुर है। क्वेश्चन नंबर 40, क्वेश्चन नंबर 40, क्वेश्चन नंबर चालीस, देखिए भाई, अमर काव्य वंशावली का लेखक कौन है? बहुत इजी क्वेश्चन है, कोई फाड़ू क्वेश्चन नहीं है। वंशावली रणछोड़ भट्ट ने लिखी थी संस्कृत भाषा में। ध्यान रखना, आपको पढ़ाया था कि महाराणा प्रताप भग रहा था, पीछे से मुगल सेना उसका पीछा करती है, रोका शक्ति सिंह ने जानकारी अमर काव्य वंशावली देता है, जिसके लेखक कौन है? रणछोड़ भट्ट। ये कोई क्वेश्चन है क्या? कोई क्वेश्चन नहीं है। अगला चलो सैतालीस, कल शाम के में से एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं है, एक ही क्लास में, बस रुक जाओ गुरुजी। सैतालीस कहाँ है? सैतालीस निकालो मालिका, अरे मालिका सैतालीस, वेरी गुड। सैतालीस देखो भाई, ग्रामीण गैर कृषि विकास प्राधिकरण का क्या कार्य है? ध्यान रखना, इसका कार्य गैर सरकारी गैर कृषि क्षेत्र का विकास, ध्यान रखना भाई, ठीक है। नेक्स्ट अगला पचास नंबर का क्वेश्चन, पचास नंबर का question. Hello how are you, कैसे हो? अरे उम्मीद करते आशा करते अच्छा हुआ होगा पेपर। ओ बड़े बड़े, निम्न में से कौन सा संस्कार जन्म से संबंधित है? देखो इसको बंद करिए, जन्म से संबंधित है। देखो मोसर तो किससे संबंधित है? मृत्यु से संबंधित है। सामेला विवाह से संबंधित है। बिंदोला, ये बिंदोरी जो है, बिंदो, ये देखो टाइप मिस्टेक बहुत ज्यादा करता है अधीनस्थ बोर्ड, है ना, तो इसकी तरफ तो देखना नहीं है। जड़ूला चोटी करनी, मैंने ऐसे कर करके बताया था कल वाली क्लास में, चोटी काटना। एक छोरा कह रहा था इतना इजी क्वेश्चन आएगा क्या, ये देखो ऑप्शन ही चेंज नहीं है। पिछले आए हुए पेपर पढ़ जाना तुम तो, मैं कह रहा हूँ निन्यानवे परसेंट तो पेपर वहीं से आ रहे हैं यार, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बावन, राजस्थान जी के तो पूरा रिपीट है भाई, बावन पूरे क्वेश्चन आए हुए में से ही आ रहे हैं। बावन, फिफ्टी टू है, फिफ्टी टू क्वेश्चन देखिए, फिफ्टी टू क्वेश्चन है, चंबल परियोजना जिन राज्यों की संयुक्त परियोजना है वे है, तो राजस्थान और पंजाब की है, ध्यान रखना चंबल राजस्थान और पंजाब। आगे चलो भाई, क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर है सत्तावन, जल्दी करो भाई जल्दी, सत्तावन नंबर का क्वेश्चन है, वेरी गुड, यहां पे रोक दो। राजस्थान में बार बार अकाल एवं सूखे का क्या कारण है? बार बार अकाल पड़ रहा है, बार बार अकाल पड़ रहा है, कल के लिए कुछ बता दो, बस यही पढ़ जाना। जो कल की क्लास है ना, जो कल ली थी क्लास मैराथन वाली, उसमें से कल ढाई सौ क्वेश्चन कराए थे आपको हिस्ट्री कल्चर के, तो ध्यान रखना इसके अंदर क्वेश्चन हो गया। तो अच्छा क्या क्वेश्चन था, हाँ, अनियमितता वर्षा का कारण होता है भाई। राजस्थान में बार बार अकाल एवं सूखे का क्या कारण है? अनियमित वर्षा, ठीक है, ये इसका मुख्य कारण है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चलो साठ, मौसम बनाने आ गए सर।
साठ, क्वेश्चन नंबर साठ। आप थोड़ी देर बैठो आराम से, अभी दस पंद्रह मिनट लगेंगे। मेरी ज्योग्राफी तो करा रहा हूँ ना, ज्योग्राफी, हिस्ट्री, कल्चर आजकल
बिल्कुल बिल्कुल, सबका मौसम बनाओ आप।
सबका बना देता हूं मैं, है ना।
किसी का छोड़ मत देना।
साठ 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 साठ, कहाँ पे है साठ? ये है क्या? यही है, अच्छा ठीक है भाई। साठ क्वेश्चन पढ़ रहा हूं भाई। देखो निम्नांकित में से कौन सी अग्नेय चट्टानें जालोर में पाई जाती है? तो देखो कौन कौन सी पाई जाती है, एक तो ग्रेनाइट पाई जाती है, यानी कि आपका दो ऑप्शन ये रहा, एक और दो। चल भाई आगे, ज्योग्राफी इतनी इजी क्वेश्चन आए हैं ज्योग्राफी में भी यार। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन, गुणियासी, अस्सी में कम, सौ में इक्कीस कम। जल्दी करो, चलो तब तक मैं क्वेश्चन पढ़ देता हूं। बाजू बंद, बाजू बंद आभूषण डॉट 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 पहना जाता है, कहां है भाई? ये रहा, देखो बाजू बंद यहाँ पे, ये जो है ना, ये ये मैंने बांध रखा है, ये बाजू बंद यहाँ पे आता है, तो बाजू बंद में आता है भुजा, ठीक है, भुजा में, ना कि छाती पे बांधते हैं यहाँ पे कि मैंने बाजू बंद पहन लिया, या नहीं बांधा जाता है। इक्यासी आगे निकाल। किशनगढ़ की फलकूबाई किस नृत्य से संबंधित है? किशनगढ़ की फलकुबाई किस नृत्य से संबंधित है? किशनगढ़ की फलकुबाई जो है वो चरी नृत्य से संबंधित है, सात चरे रख के और फिर डांस करती है। इसका क्वेश्चन पढ़िए, छोरा क्या बोल रहा है। वेरी गुड, रुकला जकलेला फिर देख लेंगे। क्वेश्चन नंबर अट्ठासी, अट्ठासी नहीं, क्वेश्चन नंबर निकालो आप चौरानवे, निकाल भाई निकाल निकाल, चौरानवे निकाल। सर बावन में सी आएगा, बावन में सी आएगा। अरे ज्योग्राफी का बावन का सी क्या है, छोरे को देखने दे यार। ये भाई साहब मेरे को राजेश जी ने जो लगा के भेजा है ना, उसमें ए भेजा है राजा, मेरे भी समझ में आ रहा है राजस्थान मध्य प्रदेश तू बता रहा है, ये कंफर्म कर देंगे है ना। ये अभी राजेश जी ने लगाया, ज्योग्राफी मैंने नहीं लगाई है, मुझे ज्योग्राफी नहीं है। बावन के अंदर सी बता रहे हैं वो, डाउट कर दे उसके ऊपर, है ना। देखो आगे कौन सा क्वेश्चन बताया था मैंने आपको, क्वेश्चन नंबर इक्यासी हो गया है। चलो चौरानवे नंबर निकालो। देखो ये यहां पे फिर मिस्टेक कर दिया भाई। देखो यहां तुरताई आनी चाहिए, तरताई कर दी। क्या कर दी? तरताई माता। तरताई माता नहीं आएगी, तुरताई माता आएगी। जिसका मंदिर तलवाड़ा बांसवाड़ा में स्थित है, उन्हें किस और नाम से भी जाना जाता है? त्रिपुरा सुंदरी। वसुंधरा जी जो हमारी मुख्यमंत्री है, उनकी आराध्य देवी है।
अच्छा कोई दिक्कत नहीं है, मैं उनसे एक बार कंफर्म और कर लूंगा। उन्होंने आज वो पहुंच नहीं पाए, सी जो भी है वो सी आएगा तो सी ए लगा के भेजा है। ज्योग्राफी गुरुजी ने लगाई है भाई, मेरी नहीं है, मेरी तो ये है जो हिस्ट्री ये है अपना, ये है क्वेश्चन है ना। गुरुजी पहुंच नहीं पाए हैं, अभी कंफर्म करा देंगे। हो सकता है उनसे भी जल्दबाजी के अंदर पूछा है, एक हाथ में तो वो बच्चे को ले रखा था, एक हाथ में मैडम को पकड़ के चल रहे थे, तो गलती हो सकती है यार, ध्यान दोनों तरफ <laughs> केंद्रित था। मैडम ने कुछ बोल दिया होगा कि सुनो एक यो थेलो ले लियो हाथ में, ठीक है। इधर देखो छियानवे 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 छियानवे, निम्नांकित वृक्षों में से कौन सा वृक्ष राजस्थान में गोंद के लिए अच्छा स्रोत है? गोंद के लिए अच्छा स्रोत है सालर। गोंद के लिए अच्छा स्रोत है कौन सा? सालर है। कौन सा है? सालर। चलो भाई निन्यानवे क्वेश्चन निकालो भाई, निन्यानवे नंबर का। चलो जल्दी जल्दी बताओ। <laughs> अरे यार तो क्यों पीछे पड़ जाते हो, एक के पीछे पड़ गए तो उसके पीछे ही पड़ जाते हो। अरे तो मैंने तुम्हारे को सिचुएशन बता दी।
सी सी सी।
हाँ यार सी है, ठीक है। <laughs> देखो मान लिया, माना कि सही है, मैंने कह दिया ना। देखो क्या होता है, आप अगर शादीशुदा हो तो प्रॉब्लम समझ जाओगे। अब यार एक बात हो, एक हाथ में तो बच्चा लेके है, एक हाथ में मैडम चल रही है और, और एक हाथ में बैक और दे दिया, तो वहां पे लड़ाई होगी तो वो तो सी की जगह बी निकलेगा। <laughs> देखो जयपुर घराने का प्रसिद्ध नृत्य कौन सा है? कथक है। कौन सा है? कथक है। नेक्स्ट देखो आगे क्वेश्चन नंबर 101, क्वेश्चन नंबर 101, ये सुबह भी आया था गोगा जी वाला, सुबह पूछा था सर्पों के देवता, और अब पूछ लिया गोगा जी का जन्म स्थान कहां पर है? ये रहा गोगा जी का जन्म स्थान कौन सा है? ददेरवा है भाई। कौन सा है? ददेरवा। नेक्स्ट चलो 107, 107, 107 में चलो, हिमालय की तीसरी सर्वोच्च ऊंची चोटी कौन सी है? चोटी कौन सी है? 107, ये रहा। देखो भाई, अरे क्वेश्चन ये देखो ना भाई, देख लेना, हिमालय की तीसरी जो सबसे ऊंची चोटी है वो कौन सी है? मकालू है। कौन सी है? मकालू है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 113, 113 निकाल है, कहां पे है? अच्छा और निकाल के रड़ी, वाह यार। शिवालिक ढाल के समानांतर नदियों द्वारा बिछाई गई कांकरेली जो कंकरीली जो सक्रिय पट्टी होती है ना, उसे किस नाम से पुकारते हैं? उसे कहते हैं भाकर। ठीक है, अरे वो कर लेंगे अब थोड़ी सी देर की बात है। पेपर कैसा हुआ सारे बच्चे एक बार बता दो, नहीं और दो चार क्वेश्चन।
देखो भाई क्वेश्चन नंबर 119, आजा भाई जल्दी आजा भाई। क्वेश्चन नंबर 119, क्वेश्चन नंबर 119 अच्छा हुआ है पेपर, वास्तव में बढ़िया आया है, सभी का अच्छा पेपर आया है, है ना। और पढ़ने वालों के लिए तो देखो पेपर अच्छा ही होता है। एक पार्ट ज्यादा हार्ड आ जाता है तो एक कमजोर आ जाता है, किसी में रीजनिंग हार्ड आ जाती है, किसी में जीके हार्ड आ जाता है, तो ये नहीं करना चाहिए। अगर सारा ऐसे ही आएगा जीके की तरह तो फिर तो मेरिट इसकी बहुत जाएगी, इसलिए कोई कोई पार्ट टाइट भी आएगा, थोड़ा थोड़ा क्वेश्चन ऐसे भी आते हैं जो माथा लगाना पड़ता है, और माथा तो लगाना ही पड़ेगा भाई। 119 कहाँ है? निम्नांकित में से कौन सा कारक राजस्थान की जलवायु को निर्धारित करने के लिए उत्तरदायी नहीं है? देखो इसने अंडरलाइन और की है, ऐसे तो बोर्ड वाला बहुत समझदार है, बोर्ड वाला बहुत समझदार है, ठीक है। 11 को है, कोई बात नहीं बेटा, तो ध्यान रखना इसमें क्या आएगा, वर्षा का सम्मान विवरण आएगा सी, ठीक है। सुन लिया अब तेरी, आगे चल भाई, निकाल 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 जल्दी निकाल। एक सौ चौबीस, एक सौ चौबीस है, एक सौ चौबीस का है, अच्छा अरे वाह यार। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भीमजी चारण को किस रावत या सामंत ने शरण दी थी? देखो इस क्वेश्चन को तो आप यहीं पर सही कर सकते हो। सर सूचना सहायक में ऑफर दो नहीं तो कल राष्ट्रपति शासन लगवाऊंगा, ठीक है, तू पहले राष्ट्रपति शासन लगा, तेरे तुझे लगे उसकी कसम है, बाद में देंगे ऑफर, ठीक है। देखो इसको आप ऐसे कर सकते हो, रणजीत सिंह भी राजा था और ये क्रांतिकारी है, और यहाँ पूछ रहा है केसरी सिंह बारहठ तो आया ही बाद में, इसको काट दो, ये नहीं है, क्या आएगा जोध सिंह, इसको तो आप ऐसे ही कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 125, पार्ले जी की फैक्ट्री कहाँ है राजस्थान में? पार्ले जी वो चलता है ना पार्ले जी बच्चों का, उसकी फैक्ट्री कहाँ है? कहाँ है भाई? बिस्किट फैक्ट्री कहाँ है? नीमराना में। कहाँ है? नीमराना में है। 25 में क्या आएगा? बी आएगा, नीमराना। अचलगढ़ दुर्ग कहाँ स्थित है? इससे जस्ट अगला 126। ये देखो यार, ये कोई क्वेश्चन आने वाले हैं, आप हिस्ट्री कल्चर के क्वेश्चन देखना, सही बता रहा हूँ, इतने इजी है कि पढ़ने की जरूरत ही नहीं है, बिगर पढ़े भी सारे छोरे कर देंगे एक दो को छोड़कर। अभी अचलगढ़ कहाँ है हर कोई बता सकता है, माउंट आबू में है। ये छोरा रोजाना यहाँ बैठता है, ये टिक लगा दिया पूरा पेपर की, गुरुजी ये लो थारा क्वेश्चन। बेटा मैथ में, मैथ में और गुरुजी रीजनिंग वाला में मौसम तो मैं बनाऊंगा, बाका क्वेश्चन आया बिल्कुल मस्त, एक नंबर ही क्वेश्चन आया, थारो भी मातो हाल लो।
आगे चलो, क्वेश्चन नंबर 127। देखो ये क्वेश्चन के ऊपर मैं वेरी वेरी मोस्ट कर करके थक गया कि छोरो आएगा रे आएगा आएगा और जाएगा कहां। आहड़ का उत्खनन कार्य किसके नेतृत्व में संपादित हुआ था? H D Sankalia, Hasmukh Dhirath Lal Sankalia. Question number आगे चलो भाई, क्वेश्चन नंबर 129। ऐसी बात नहीं है हिस्ट्री क्वेश्चन क्यों नहीं आए, बहुत क्वेश्चन आए हैं। राजस्थान तो आएगा यार जीके तो। अरे क्या कर दिया क्वेश्चन नंबर नहीं, मैं इसमें पढ़ देता हूं तो, तो ये तो बस ऐसे दिखाई दिया कर। क्वेश्चन नंबर 129, मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना किसकी अध्यक्षता में की गई? 1938 में हुई थी। ध्यान रखना, काफी बार चिल्ला चिल्ला के कहते हैं कि छोरो एक क्वेश्चन आता है, ये क्वेश्चन आता है, ये क्वेश्चन आता है। बलवंत सिंह मेहता के निवास स्थान के ऊपर अप्रैल, हाँ ध्यान रखना अप्रैल में हुआ था, 24 अप्रैल को। आगे 131, देखो भाई ये क्वेश्चन बहुत शानदार है। प्रतिहार शासक के शासन काल में जैन ग्रंथ हरिवंश पुराण व कुलयमाला की रचना हुई थी। किनके काल में हुई थी? वत्सराज के काल में हुई थी, जब वत्सराज यहाँ का क्या था? राजा था। अगला चालू करो भाई साहब 132, ये है ना, ये रहने तो नहीं, ये आ गया। राजस्थान के कितने जिलों में जनजातीय क्षेत्र विकास स्कीम लागू की जा रही है? कितने जिले हैं? तो ध्यान रखना छह जिले हैं, डी लगा दो भाई, कितने जिले हैं? छह जिले। और इसकी पीडीएफ चाहिए टाइप करके बढ़िया, तो पाठशाला के टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना, वहां से उपलब्ध हो जाएगी और अपने वहां पे भी answer key चेक कर सकते हो। सही है गलत है गुरु? एक मिनट और बैठ जाओ यार, भगवान ने। 133, माही कंचन और माही धवल किस फसल की किस्म है? बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, घर वाले कहते थे कंचन वाली मक्का ले राजे भैया, तो कंचन आएगा, क्या आएगा? मक्का से संबंधित है। यो बड़ा बड़ा बुट्ठा आता है ना खाए वो, यो बड़ा बड़ा सिरा, वो बुट्ठा। और लास्ट क्वेश्चन निकालता भाई 145 नंबर, जल्दी करते हैं। सर हितेश परीक्षा देने जा रहे हैं, बहुत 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 शुभकामनाएं, अग्रिम शुभकामनाएं। ये इंडिया हिस्ट्री का क्वेश्चन है और बहुत अच्छा क्वेश्चन है। हाँ भाई नेक्स्ट, हड़प्पा सभ्यता। देखो भाई हड़प्पा सभ्यता आधारित विश्व का सबसे बड़ा संग्रहालय बनने जा रहा है, हरियाणा के अंदर है, राखी गड्डी में। हरियाणा के अंदर क्या है? राखी गड्डी, वहां बनने जा रहा है। तो दोस्तों कल जो देने जाएंगे उनको अग्रिम शुभकामनाएं। मैं फिर से कह रहा हूं, मेरी 4 या 5 क्लास देखने की जरूरत नहीं, कल की क्लास देख जाना, हिस्ट्री कल्चर के पूरे क्वेश्चन सही हो जाएंगे। हम्म लगाया यही है, कैलाश सांखला का टाइगर से संबंधित है, लगा देते हैं ना, आता है ना अपने को, लगाओ।
बस सर लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 146। आ जाओ, थे खड़ा हो जाओ,
हाँ बिल्कुल आ गया। मोबाइल की को है
वो आप नहीं बोलो। कैलाश सांखला संबंधित थे, कैलाश सांखला किससे संबंधित है? बाघ संरक्षण से। ध्यान रखना, टाइगर मैन भी कहते हैं। क्या कहते हैं? टाइगर मैन भी कहते हैं। तो आजकल पेपर लीक हो रहे हैं, कोई लीक नहीं होगा, पेपर पूरे ईमानदारी से होगा। फालतू बकवास करना बंद कर दो, ये माहौल बनाते हैं, माहौल के अंदर नहीं आना है। पूरे ईमानदारी से पेपर हो रहे हैं और पेपर का लेवल ही ऐसा है यार, जो पढ़ने वाले बच्चे हैं वो तो करके आएंगे। तो कल जो देखे आए ना, जितने भी अपने गुरुजन क्लास लिए, मैं ज्यादा नहीं कह सकता, कल करंट की क्लास हुई है, उसमें सारे क्वेश्चन मिले हैं। जो कल की करंट की क्लास थी ना, मैं यही था, आप सबको पता है, करंट की क्लास में मेरे सामने फाइल बनी थी। कल मेरी क्लास है, ये मौसम बना रहे हैं गुरुजी, आप आराम से बढ़िया पढ़ाया। जयदीप जी सर ने मैराथन ली है, ये मैराथन देख के चले जाना एक बार सारे गुरुजनों की। आपका पेपर मैं ज्यादा नहीं कहूंगा, लेकिन 130 प्लस करके आ जाओगे आप, ठीक है। बेस्ट ऑफ लक, शुभकामनाएं आप सबको, thank you.
24। धन्यवाद गुरुजी। और बताओ क्या होते
Thank you sir. बनाओ मौसम सर, हमारा तो बन गया।
आज तो सगड़ो जी के करवा दियो है।
अरे गुरुजी कितनी देर लगे यार।
अब जयदीप सर तैयार हो रहे हैं कि दो मिनट में मौसम बना दूं मैं। <laughs> ये पेपर है 24 का निकाल दो भाई, रैंकिंग टेस्ट का क्वेश्चन था। हाँ भाई देखो, राम राम सबने पहला तो, और बताओ देखिए थे पेपर कितना करके आए हो, बहुत अच्छे पेपर आया। देखो मैथ को भी अच्छे पेपर आया, रीजनिंग को पेपर अच्छे, मतलब लेवल को अच्छे पेपर आ रहे ट्वेल्थ लेवल के हिसाब हुआ ना, क्यों सर? अब देखो पहला क्वेश्चन अपना आया था रीजनिंग का 24 नंबर का, और रैंकिंग टेस्ट का क्वेश्चन था, कुछ भी नहीं करना पड़ रहा था इसके अंदर। यहां देखो क्या आ रहा है, स्थान परिवर्तन, जहां पर भी स्थान परिवर्तन की वैल्यू आ जाए कुछ भी नहीं करना पड़ता। यहां से देखो बाईं ओर से कौन सा आठवां, अब नीचे देखो क्या दे रखा है, दाईं ओर से ग्यारहवा, तो आप दाईं ओर पे चले जाओ। अमन दाईं ओर से कौन सा है, सातवां, तो अमन देखो दाईं ओर से यहां से कौन सा है, सातवां, और नीचे देखो स्थान परिवर्तन करने के बाद में कौन सा हो गया, ग्यारह। इन दोनों में जो अंतर है, आप लोग जो अंतर है वो निकाल लीजिए, कितने का निकाल लीजिए, चार का। कुछ नहीं करना, पूछा कहां से है, रोमा का बाईं ओर से कौन सा स्थान है, रोमा का यहां पर स्थान कौन सा दे रखा है, आठ, तो अंतर यहां पर कितना आ रहा है, चार, आठ में चार जोड़ दो, आठ प्लस चार कितना हो गया, बारह। जहां पर भी ऑप्शन में बारह है, मौसम बना दो, ठीक है, ये लीजिएगा। आगे चलो आप क्वेश्चन नंबर है सेवेंटी सिक्स, सेवेंटी सिक्स का, सेवेंटी सिक्स बहुत लंबा गैप दिया है।
76 ये रहा। देखो यहाँ पर आपके सामने किसका था, मिसिंग नंबर का आपके सामने क्वेश्चन था, कुछ नहीं करना था, इन दोनों को मल्टीप्लाई करना था। 18 को मल्टीप्लाई करके भाग किसका दे देते, चार का। यहाँ पर भी 9 को 14 से मल्टीप्लाई करके भाग किसका दे देते, छह का। इसी तरह से अपन लोगों को क्या करना है, 25 को जो मल्टीप्लाई करना है किससे करना है, 12 से। तो आपके सामने कितने हो गए, 250 प्लस 50 कितने हो चुके हैं, 300। और 300 में आप लोग भाग किसका लगा दो, 15 का। तो 15 दूनी कितना हो गया, 30, यानी आपके सामने 20। जहां पर भी ऑप्शन में 20 है वो आपका राइट आंसर है, तो करेक्ट आंसर आपके सामने कितना चला जाएगा, 20। मतलब खोपड़ा लगाने वाला था, अब लगता है सरल है लेकिन खोपड़ा भी लग सकता है, ठीक है। चलिएगा आगे, अपना रीजनिंग का जो क्वेश्चन है 86 का, 86 86 अपना ये रहा, थोड़ा सा और ऊपर कर दो, बस बस बहुत है। अब देखो क्या दे रखा है आपके सामने, दे रखा है प्रथम दो समस्या आकृति के बीच एक निश्चित संबंध दी गई है, मतलब इनमें जो संबंध है वो इनमें अपने पास संबंध आपके सामने होना चाहिए, और उत्तर आकृति का क्या कीजिए, चयन कीजिएगा। अब देखो यहां पर क्या करना है, सरल रेखा काउंट कर लेते, एक दो तीन चार पांच और छह, यहां पर छह सरल रेखा लेकिन वर्त अंदर है, और आगे देखो एक दो तीन चार पांच, यानी कितनी कम है आपके सामने, एक कम है, ठीक है। तो आपके सामने यहां पर भी देखो एक दो तीन चार, सरल रेखा कितनी है, चार। अब छह की पांच, तो यहां पर सरल रेखा कितनी कर दो, तीन। तीन वाले ऑप्शन कितने हैं भैया, दो ऑप्शन है आपके सामने, ए और डी ऑप्शन है। अब देखो यहां पर जो अंदर वर्त था सिंगल था, इसको आउटर राइट और लेफ्ट में लिया गया है, तो इसको भी राइट और लेफ्ट में ले दो, तो ये कौन सा ऑप्शन जा रहा है, ऑप्शन ए जा रहा है, तो आपका करेक्ट आंसर कौन सा चला जाएगा, ए ऑप्शन चला जाएगा। कौन सा, हाँ देख लिया ना वो तो। चलेगा आगे देखो 109 नंबर के क्वेश्चन पे चलिए, 109 हम्म चलेगा। अगला देखो आपके सामने क्या कौन सा है, यहाँ पर भी सीरीज का क्वेश्चन है और अल्फाबेट सीरीज का क्वेश्चन है, तो यहाँ पर एकांतर श्रेणी का क्वेश्चन है। कैसे है देखो, यहाँ पर के 11 पर फिर 12, यहाँ पर कितना है 10 पे, और 10 का देखो 11 फिर 10 आया, फिर कितना है 9 आया, फिर कितना है 8 है, और फिर कितना है 7 है, फिर कौन आएगा 6, 6 का मतलब कौन आएगा एफ। इधर देखो बढ़ता हुआ क्रम जा रहा है 12 13 14 15 16 16, अगला पूछता तो 17 हो जाता, लेकिन पूछा क्या है, यही माइनस वाला पूछा है, तो माइनस वाला आपके सामने कौन जाएगा एफ, तो कौन सा ऑप्शन चला जाएगा, सी ऑप्शन। चलो अगला क्वेश्चन आपका 117 नंबर का है, तो 117 नंबर पे आ जाइएगा। 109 में सी आ गया, 117 वाला 136 का क्वेश्चन क्या है भाई? हाँ ये तो जीके का क्वेश्चन अपना कोई रोल नहीं है। 117 नंबर का आप निकालिए, 117 का निकाल दिया। हाँ भाई देखो कोडिंग डिकोडिंग के यहाँ थोड़ी सी प्रॉब्लम आई है। कैसे ही है देखो, सी आपके सामने खुद को पता है तीन पर होता है, आर अट्ठारह पर होता है, ई पांच पर होता है और डब्ल्यू कितने पर होता है, तेईस पर होता है। तो आपके सामने देख लो कितना हो चुका है, आठ और तीन ग्यारह और ग्यारह पांच सोलह और सोलह और तीन कितना हो चुका है, उन्नीस हो चुका है। और यहाँ देखिएगा आपके सामने एक और दो तीन और तीन और एक चार, तो उनचास का हम लोग मल्टीप्लाई दो से करते हैं, नौ दूनी अट्ठारह, चार दूनी आठ, अट्ठानवे आते हैं, लेकिन बंदे ने कितना दिया 96। ये मिस प्रिंटिंग आई है यहाँ पर, ठीक है। तो देखो यहाँ मल्टीप्लाई दो हो रहा है, सेम कंडीशन देखिएगा आपके सामने यहाँ पर क्या दे रखा है, सी कितने पर आपके सामने तीन पर, ओ कितने पर आपके सामने पंद्रह पर, यू इक्कीस पर है, आर अट्ठारह पर है, टी बीस पर आपके सामने। तो आप लोग टोटल कर लीजिए, पांच तीन आठ और एक नौ हो चुका है, और नौ और आठ कितना हो चुका है आपके सामने सत्रह। तो ये लीजिएगा आपके सामने सात हो चुका है। और देखो एक और दो तीन और चार, चार दो छह, छह और एक सात, स्वतंत्र को मल्टीप्लाई आप दो से करते हो, सात दूनी चौदह और एक पंद्रह, एक सौ चौवन, बंदे ने एक सौ चौवन लिखा है। और आपके सामने क्या पूछा है, सेम कंडीशन आपके सामने पूछा है, तो तीन प्लस अट्ठारह प्लस एक प्लस बीस प्लस कितना आ गया, पांच आ गया। तो टोटल कर लो, पांच और एक छह और छह और आठ कितना चौदह और चौदह और तीन कितना आ चुका है, सत्रह आ चुका है, ठीक है। और एक और एक दो और कितना आ चुका है, दो और दो चार, सैंतालीस को मल्टीप्लाई दो से कर लो, सात दूनी चौदह, चार दूनी आठ एक नौ, मतलब 94 जहां पर भी आपके सामने आंसर आ रहा है वो सही है। लेकिन इस क्वेश्चन में थोड़ी सी मिस प्रिंटिंग है, पहले ही बता देता हूं मैं, ठीक है। यहां पर थोड़ी सी मिस प्रिंटिंग है, कैलेंडर के क्वेश्चन नहीं है। कैलेंडर का बेटा सुबह वाले पेपर में क्वेश्चन था, सुबह वाले में क्वेश्चन पूछा गया था कैलेंडर का, पहला क्वेश्चन ही रीजनिंग का कैलेंडर का ही पूछा गया था सुबह वाले पेपर में, ठीक है। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर आएगा वो 94, थोड़ी सी मिस प्रिंटिंग है, फिर बोल रहा हूं मैं 96 की जगह 98 आना चाहिए, चलेगा। अगला अपना जो लास्ट क्वेश्चन आया रीजनिंग का वो है 122, 122 लास्ट क्वेश्चन अपना। अब देखो कितना सरल सा हलवा सा क्वेश्चन पूछा, नेहा अपने विद्यालय से पश्चिम की ओर, ये लो पश्चिम की ओर, ठीक है, कितने किलोमीटर चल रही है, पांच किलोमीटर। तब वह दाईं ओर मुड़कर कितना किलोमीटर चल रही है, चार किलोमीटर चल रहा है। फिर पुनः दाईं ओर मुड़कर कितना चल रही है, पांच चल रही है। क्या पूछा है, वह किस दिशा में जा रहे, किस दिशा में जा रहे, तो आपको पता है कि ये कौन सी दिशा है, पूरब। तो राइट आंसर आपके सामने कौन सा आ गया, पूरब। आपको पता है जब पश्चिम में जा रहे हैं तो एंगल कितना, दायां दायां 180, 180 का मतलब जो क्वेश्चन में दी गई दिशा उसकी एकदम से विपरीत दिशा बना देना। तो ये आपके सामने आंसर कौन सा आ गया, पूरब। तो करेक्ट आंसर क्या आ गया, पूरब। अब आपके लिए ये देखो रीजनिंग के क्वेश्चन थे, अब जयदीप सर तैयार हो रहे हैं आपका मौसम बनाने के लिए, तो मैथ्स के जो बाईस क्वेश्चन आए हैं उन पे चर्चा करेंगे। तो आइए सर।
धन्यवाद सर। हाँ देखिएगा मैथ्स का सेशन रहा जो हमारा सुबह का जो था पेपर, सेम उसी पैटर्न पे मैथ्स के क्वेश्चन इस पेपर में देखने को मिले और टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन सुबह भी इतना ही थे सेम, और यहाँ पर भी वही सेम क्वेश्चन आता है। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन मैथ्स का है आपका, क्वेश्चन नंबर फोर, चौथा नंबर सवाल, चार नंबर का।
बताएं सर, चार नंबर क्वेश्चन निकालिएगा, चार नंबर क्वेश्चन पेपर का, तीन नंबर सॉरी, समबाहु त्रिभुज, हाँ यही से यही से। देखिए समबाहु त्रिभुज का क्वेश्चन लिखा, समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल दे रखा है पच्चीस रूट तीन है, इसका परिमाप पूछा है क्या होगा। समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है रूट तीन बटे चार गुणा भुजा का square, root three by four into side का स्क्वायर। ये दे रखा है आपको पच्चीस रूट तीन, रूट तीन से रूट तीन आपका कट जाता है, भुजा स्क्वायर का जो आंसर आया वो सौ, इसकी भुजा आ जाएगी कितना दस। तो आपसे पूछा क्या गया, परिमाप पूछा गया। परिमाप क्या होता है समबाहु त्रिभुज का? परिमाप का मतलब होता है बाउंड्री, तीनों भुजाओं का योग, दस दस और दस तीनों को जोड़ दिया, आपका सही आंसर बनता है यहाँ ऑप्शन डी तीस सेंटीमीटर। समबाहु त्रिभुज से हर पेपर में क्वेश्चन सीटी बस ग्रेजुएशन लेवल में पूछा था और आज भी पेपर में क्वेश्चन आए हैं। चलिए इसके बाद अगला सवाल आपके सामने है नंबर नौ, नौवां नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नौ, मैथ्स का अगला क्वेश्चन आपके लिए है नौ नंबर। नौ नंबर है लघु गुणक का। देखिए मेरी मैराथन की क्लासें जो है आप लोगों ने अटेंड करी है, तो लोग का क्वेश्चन मैंने हर क्लास में एक क्वेश्चन करा और हर पेपर में एक क्वेश्चन उसी प्रॉपर्टी पे क्वेश्चन आ रहा है, केवल नंबर बदले हैं, लघु गुणक और घातांक शुरू से हम पढ़ते आ रहे हैं, दोनों एक दूसरे के क्या इनवर्स फंक्शन काम करते हैं। अगर तुम्हें लोग की प्रॉपर्टी नहीं भी आती, केवल घातांक के नियम से भी क्वेश्चन पूरा हर आसानी से बना सकते हो। जो आधार लघु गुणक का होता है वही आधार किसका बनता है, घातांक का बनता है। आधार कितना है इसका, बेस है ट्वेंटी सेवन, जो पावर में आएगा वो होगा वन बाई सिक्स, सत्ताईस की घात है एक बटा छह बराबर एक्स के होगा। तो आपसे पूछा गया इस एक्स का मान क्या होगा, इस एक्स का मान आपसे पूछा गया कितना होगा। तो देखिए सत्ताईस को मैं लिख सकता हूं तीन का क्यूब, तीन गुणा तीन गुणा तीन सत्ताईस होता है, और इसकी पावर है एक बटा छह। किसी भी संख्या पे घात लग रही हो उसमें फिर से अगर घातें आए तो वो गुणा हो जाती है। तीन से कट जाएगा ये छह कितनी बार, दो बार, थ्री की पावर वन बाई टू ये बराबर होगा एक्स के, थ्री की पावर वन बाई टू का मतलब हुआ रूट तीन, आपका सही आंसर बनता है यहाँ पर रूट तीन, डी आंसर बिल्कुल सही जवाब रूट तीन। इसके बाद अगला क्वेश्चन है आपका सोलह नंबर, सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन मैथ से सोलहवां नंबर सवाल। उम्मीद है आप लोग सब अच्छे से पेपर करके आए होंगे, आप में से जिसने भी पेपर दिया बहुत आसान मैथ्स, बेसिक मैथ्स का पेपर आया और पूरा मैथ्स से हर टॉपिक से क्वेश्चन सुबह के पेपर में देखने को मिला, हर टॉपिक से क्वेश्चन से यहाँ शाम के पेपर में भी है। मैंने हर क्लास में तुम्हें ये बोल बोल के हर बार दस दस बार बोल के बताया कि पेपर में वो पांच क्वेश्चन नहीं आएंगे, पांच दिमाग में लेकर के मत बैठ जाना आप, क्योंकि सिलेबस इसी का ही था। यहाँ सिलेबस था पूरा पंद्रह से बीस टॉपिक थे मैथ्स के अंदर और पूरा कराया गया आपको, एक एक चीज कराई गई, हर टॉपिक से क्वेश्चन आया है पेपर में। चलिए अगला क्वेश्चन सोलह नंबर आप लोग देख रहे हैं जन्म दर का।
एक शहर की जनसंख्या एक करोड़ है, जिसमें जीवित जन्मे बच्चों की संख्या पिचासी हजार है, तो जन्म दर पूछा गया कितना होगा, तो पिचासी हजार है टोटल जन्मे हुए बच्चों की संख्या पिचासी हजार। जो जन्म दर निकलती है वो प्रति हजार पर निकलती है, एक हजार पर निकलता है, पिचासी हजार बटे में आएगा कितना, एक करोड़, एक करोड़। और गुणा किससे कराएंगे आप, एक हजार से कराएंगे। गुणा यहाँ हजार से होता है, ना कि सौ से गुणा होता है। जन्म दर प्रति हजार पर निकलती है, और यहाँ आपका आंसर कितना बन जाएगा, एट पॉइंट फाइव, आठ पॉइंट पांच। पिचासी हजार बटे एक करोड़ और गुणा कर देंगे किससे, एक हजार से, तो आपका आंसर सही जवाब बनता है यहाँ एट पॉइंट फाइव, एट पॉइंट फाइव। इसके बाद अगला क्वेश्चन है आपका मैथ से, क्वेश्चन नंबर तेईस, तेईसवां नंबर क्वेश्चन, तेईस नंबर क्वेश्चन। पवन क्या कर रहे हैं सर, मेरा दस को है। अच्छा पवन दस को है आपका पेपर। तो हमारे इस चैनल के ऊपर मैथ्स की मैराथन क्लासेस जो हो रखी है, एक बार से पहले उनको देख लेना, एक भी ऐसा क्वेश्चन नहीं होगा जो आप ना कर पाए। देखिए तेईस नंबर क्वेश्चन की बात हो रही है, तेईस नंबर क्वेश्चन ये देखिए आपके सामने है। एक व्यक्ति ने दस रुपए में ग्यारह की दर से पेन खरीदा, लाभ आने का एक आसान सा सवाल, और एक यहाँ पे आता है आवर्ती चक्कर का, दोनों ही क्वेश्चन देख लीजिएगा। देखिए पहले एक कर लेते हैं तेईस नंबर क्वेश्चन, दस रुपए में ग्यारह की दर से पेन खरीदा गया, क्रय मूल्य दे रखा है, सीपी है दस रुपए में ग्यारह, ये भाव है खरीदने का, और बेचा गया ग्यारह रुपए में दस की दर से, सेलिंग प्राइस दे रखा है ग्यारह रुपए में दस की दर से बेचा है। दस में ग्यारह की दर से खरीदा, ग्यारह में दस की दर से बेचा, केवल क्रॉस मल्टीप्लाई कराना है, ऊपर हमेशा रुपया लिखोगे, सौ रुपए क्रय मूल्य होगा, ग्यारह गुणा ग्यारह एक सौ इक्कीस में आपने बेचा, लाभ हुआ इक्कीस रुपए का और इक्कीस परसेंट का लाभ होगा, प्रॉफिट का परसेंट होगा ट्वेंटी वन। ऑप्शन सी आपका सही जवाब यहाँ पर, ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब। संजय कह रहे हैं मैंने पूरी क्लास ली है। संजय आप जिस दिन पेपर दे करके आए हैं उस दिन बताइएगा आपने क्लासों में से क्वेश्चन पाए देखे हैं कि नहीं। बिल्कुल अगर आप आज पेपर दे के आए तो अगर सारी क्लासें आपने ली है मैथ्स की तो ऐसा क्वेश्चन नहीं है कोई भी पूरे पेपर में जो आप ना कर पाए। चलिए इसके बाद देखेंगे आप लोग एक और क्वेश्चन था यहाँ पर, नीचे करें, हाँ ये रहा। यहाँ आपसे इस वक्र में माध्यिका पूछा गया था, ये संचयी आवर्ती का एक बारंबारता वक्र आपको दे रखा है, डायग्राम आपको दे रखा था, केवल आपको माध्यिका बतानी थी, जिसका जवाब होगा पच्चीस नंबर। इसके बाद अगला क्वेश्चन आता है आपके सामने छब्बीसवां नंबर, छब्बीस नंबर क्वेश्चन, ट्वेंटी सिक्स नंबर, छब्बीसवां नंबर क्वेश्चन देखेंगे। इसके बाद अगला सवाल संजय कह रहे हैं पूरे क्वेश्चन आपके पढ़ाई में से, बिल्कुल संजय, अगर मैंने जो मैराथन क्लासेस जो हमारी हुई है हर एक क्वेश्चन आपको पढ़ाई में से मिलेगा। 26 नंबर क्वेश्चन जो है आपके सामने, इसके बाद वैदिक मैथ्स का आता है, स्क्वायर रूट का क्वेश्चन आपके सामने वैदिक मैथ्स से। 26वां नंबर क्वेश्चन, वर्गमूल पूछा गया है इसका, और इसका जो वर्गमूल होगा वो 879 होगा, 879। स्क्वायर रूट करना है, छह छह अंकों तक की संख्या का वर्गमूल करना मैंने सिखाया है, साफ साफ सिलेबस में लिखा था कि छह अंकों संख्या का स्क्वायर रूट आना चाहिए, छह अंकों की संख्या का क्यूब रूट भी करना आना चाहिए। हो सकता है कल के पेपर में आपको दोनों ही पारी में क्वेश्चन देखने को मिले क्यूब रूट का, आज के पेपर में दोनों ही पेपरों में स्क्वायर रूट पे क्वेश्चन है। इसके बाद अगला क्वेश्चन आपके सामने है तीस नंबर, थर्टी नंबर, तीसवां सवाल। देखिए तीस नंबर बेसिक ट्रिग्नोमेट्री का पहला पॉइंट, सुबह की पारी में भी इस पॉइंट पर क्वेश्चन था और इस पारी में भी वापस यहां से क्वेश्चन मिला। इस जो ट्रिग्नोमेट्री का पहला बेसिक पॉइंट है उस पर हर पेपर, हर पारी में क्वेश्चन आएगा, हर पेपर के अंदर क्वेश्चन मिलेगा। देखिए लिखा है कॉस थीटा बराबर ए बाई बी है। कॉस जो रिलेशन होता है लाल बटे कक्का से आप बताएंगे किसका रिलेशन होता है कॉस, आधार बटे कर्ण का, आधार बटे कर्ण, ये आधार दे रखा है और ये कर्ण दे रखा है आपको। लंब निकालना था, लंब क्या होगा, बी का स्क्वायर माइनस ए का स्क्वायर, बी का स्क्वायर माइनस ए का स्क्वायर, और इसका भी क्या हो जाएगा, रूट हो जाएगा। ये लंब का आंसर आ गया। आपसे पूछा है टेन थीटा, टेन थीटा होता है लंब बटे आधार, टेन थीटा बराबर होता है लंब बटे आधार। लंब का आंसर है root B square minus A square. तो देखो ऊपर आएगा root B square minus A square, जो ऑप्शन ए में भी है और ऑप्शन डी में भी है। तो root B square minus A square, इसके नीचे आएगा आधार, तो आधार कितना है ए, तो आपका सही जवाब होगा option D, option D, root B square minus A square upon A, इसका बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन डी। चलिए इसके बाद अगला क्वेश्चन आपके सामने है, तीस के बाद, हाँ ये हो गया ना, एट सेवन नाइन आंसर आया। तैतीस number question, thirty three number question maths का है, क्यूब का क्वेश्चन पूछा, 101 का क्यूब क्या होगा, 101 का क्यूब क्या होगा, तो इसका सही जवाब बनता है one zero three zero three zero one, एक हजार तीस तीन सौ एक। क्यूब करना था बस, केवल आपसे 101 का क्यूब पूछा था। तो इस बारी वैदिक मैथ से भी क्वेश्चन आया है, क्यूब करने का भी क्वेश्चन आया, स्क्वायर रूट करने का भी क्वेश्चन आया है। चलिए इसके बाद अगला क्वेश्चन आता है मैथ से, अगला क्वेश्चन आता है मैथ से 49 नंबर, एवरेज का एक बेसिक और आसान सवाल। आठ क्रमागत पूर्णांकों का औसत तेईस बटा दो है, आठ क्रमागत पूर्णांकों का औसत तेईस बटे दो है, ये औसत दे रखा है, प्रथम तीन पूछे गए, प्रथम तीन पूर्णांकों का औसत पूछा गया है, तो यहां आपका आंसर बनता है ऑप्शन बी। जो आपके पूर्णांक होंगे वो आठ, नौ और दस, यहां चले गए, लगातार आठ नंबर लिख दो आप लोग। तो यहाँ तीसरा तीन अगर लोगे आप लोग तो बीच वाला पद ही क्या बनेगा, इसका औसत बनेगा, और यहाँ औसत बनेगा नौ, नौ। इसके बाद अगला क्वेश्चन आपके सामने है 51 नंबर, इक्यावन नंबर सवाल।
इक्यावन नंबर क्वेश्चन 51। देखिए इक्यावन नंबर जो क्वेश्चन लिखा है फैक्टर से लिखा है, गुणनखंड से लिखा है। बोला गया x प्लस ए जो है वो इस नंबर का गुणनखंड है, x की पावर n प्लस ए की पावर n का गुणनखंड है। तो इसके लिए n का मान क्या होना चाहिए? n का मान केवल विषम संख्या होनी चाहिए, केवल विषम संख्या होनी चाहिए। n के मान जो होगा केवल क्या होना चाहिए? विषम संख्या होनी चाहिए, ऑड नंबर होना चाहिए। बिल्कुल सही जवाब यहाँ पर विषम संख्या होनी चाहिए। चलिए इसके बाद अगला सवाल आपके साथ मैथ से आता है। अगला सवाल पचपन नंबर क्वेश्चन 55, पचपन नंबर क्वेश्चन देखोगा, चक्रवृद्धि ब्याज का एक अच्छा और आसान सवाल। देखिए पचपन नंबर क्या लिखा है, एक धनराशि चक्रवृद्धि ब्याज से पंद्रह साल में दुगना होती है। सुबह की पारी में सवाल था साधारण ब्याज से, इस पारी में सवाल यही सेम वापस चक्रवृद्धि ब्याज से। पंद्रह साल में दुगना होती है तो आठ गुना कब हो जाएगी? पंद्रह साल लगते हैं दुगना होने में, दुगना होने में पंद्रह साल लगे हैं, आठ गुना पूछा है कब होगा। देखो ये रहा, एक रुपए की राशि है आपके पास, दो रुपए बन जाएगी पंद्रह साल में, दो रुपए बना पंद्रह साल में, दो का दुगना होता है चार, अगले पंद्रह साल में चार गुना, और चार का दुगना होता है आठ, तो अगले पंद्रह साल में आठ गुना हो जाएगी। यानी टोटल समय लगा आपका पैंतालीस साल, पंद्रह पंद्रह और पंद्रह। ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब, पैंतालीस वर्ष, पैंतालीस साल। हाँ बिल्कुल सही जवाब संजय, पैंतालीस साल बिल्कुल सही जवाब, ऑप्शन ए आपका सही आंसर, 45, पैंतालीस साल। चलिए इसके बाद अगला सवाल है मैथ से। अगला क्वेश्चन आपके सामने है 69 नंबर, उनहत्तर नंबर क्वेश्चन आपके सामने है मैथ्स का, 69। देखिए 69 नंबर क्वेश्चन आता है रेशियो का एक आसान और ठीक सवाल। देखिए दे रखा है चार अनुपात पांच में प्रत्येक पद में कौन सी संख्या जोड़ी जाएगी कि अनुपात कितना बनेगा, पांच अनुपात छह। चार अनुपात पांच ये एक रेशियो दे रखा है, दोनों में कम से कम क्या जोड़ेंगे कि अनुपात बने पांच अनुपात छह, ये पूछा गया था। तो ये बहुत ही आसान सा सवाल, बताओ आप सब लोग क्या आंसर आएगा। चार अनुपात पांच में क्या जोड़ा गया कि पांच अनुपात छह बना। तो देखो दोनों में वृद्धि समान हो रही है, चार से बढ़ के ये पांच हो रहा है और पांच से बढ़ के ये छह जो हो रहा है, तो कितना जोड़ा गया, एक जोड़ा गया, बस इतना ही पूछा था। दोनों में कम से कम क्या जोड़ा गया, एक जोड़ा गया। इससे आसान कोई क्या पूछेगा तुमसे ना, एक आंसर बिल्कुल सही है संजय, बिल्कुल सही आंसर एक। दोनों में समान वृद्धि हो रही है इसलिए डायरेक्ट आपका एक जोड़ा गया आपने। इसके बाद अगला सवाल आता है 71 नंबर, इकहत्तर नंबर क्वेश्चन बेसिक ज्योमेट्री का, 71 नंबर, इकहत्तर नंबर सवाल।
इकहत्तर नंबर क्वेश्चन आपके सामने है। एक त्रिभुज के दो शीर्षों से सम्मुख भुजाओं पर डाले गए लंब अगर समान हो तो वह त्रिभुज कौन सा होता है? समद्विबाहु, समद्विबाहु त्रिभुज होगा। तो एक बेसिक ज्योमेट्री का थ्योरेटिकल सवाल आपका, एक त्रिभुज के शीर्षों से सम्मुख भुजाओं पर डाले गए अगर दो लंब बराबर हैं तो वो त्रिभुज होगा समद्विबाहु त्रिभुज। अगर तीनों बराबर हो तो समबाहु होगा, दो बराबर है तो समद्विबाहु। इसके बाद अगला क्वेश्चन आता है आपके साथ 75 नंबर, 75 नंबर सवाल, 75 नंबर क्वेश्चन 75। देखिए 75 नंबर में लिखा है एक लंबवर्तीय शंकु का आयतन, किसका आयतन? शंकु का आयतन 16 पाई है। बताओ आप लोग शंकु का आयतन क्या होता है? शंकु का आयतन होता है बेलन के आयतन का वन थर्ड, एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच, एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच बराबर दे रखा है आपको 16 पाई। कितना दे रखा है ये? 16 पाई। ऊंचाई इसकी 12 मीटर है तो इसके आधार का व्यास कितना होगा? व्यास पूछा है, आधार का व्यास। देखिए पाई से तो पाई कट जाएगा, ऊंचाई आपको दे रखा है कितना? 12, तो ऊंचाई की जगह रख देंगे एक बटा तीन गुणा आर स्क्वायर गुणा बारह बराबर सोलह। तीन से कट जाएगा ये चार बार और ये चार आगे जाके भाग होगा, आर स्क्वायर बराबर चार आ गया, आर बराबर दो आ जाएगा। तो व्यास पूछा है, व्यास आंसर दो नहीं आ जाएगा, इसका ध्यान दीजिएगा। आधार का व्यास चार मीटर होगा, व्यास जो है त्रिज्या का दुगना होता है, चार मीटर होगा। टोटल 20-20 क्वेश्चन आपके मैथ्स में सुबह भी मिले थे, आज शायद एक और भी ज्यादा है आपकी पारी में, तो सुबह से भी ज्यादा क्वेश्चन है। जितना सिलेबस था, जो सिलेबस के अंदर टॉपिक था, ऐसा कोई टॉपिक नहीं छोड़ा गया है। इसी तरह से पेपर बनने चाहिए अगर सही में पेपर बनाया जाए तो। बिल्कुल सही तरीका, जहां से भी अब की बार पेपर बनाया प्रॉपर तरीके से पेपर बनाया बिल्कुल। इसके बाद अगला क्वेश्चन आता है अस्सी नंबर, हाइट एंड डिस्टेंस का अस्सी नंबर सवाल, ऊंचाई दूरी का अस्सी नंबर सवाल एक अच्छा सवाल है आपकी बार हाइट एंड डिस्टेंस से। सुबह की पारी में जरूर थोड़ा सा और आसान था, इसमें भी आसान है होने को। देखे क्या लिखा है, डेढ़ सौ मीटर ऊंची चट्टान के शीर्ष से दो नावों का अवनमन कोण साठ डिग्री और तीस डिग्री है, तो नावों के मध्य की दूरी क्या होगी यदि नावें चट्टान के विपरीत दिशा में है? विपरीत दिशा में, चट्टान के विपरीत दिशा में दोनों नाव हैं, तो दोनों नावों के बीच की दूरी पूछा गया कितना होगी। चट्टान की जो ऊंचाई दे रखी है वो डेढ़ सौ मीटर दे रखा है, ये डेढ़ सौ मीटर है पूरा। एक नाव इस तरफ है तो दूसरी नाव इस तरफ है, दोनों अपोजिट डायरेक्शन में है, विपरीत दिशा में है चट्टान से। अवनमन कोण होता है ऊपर से नीचे की ओर देखने पर बना हुआ कोण होता है अवनमन। दोनों के मान तो हमेशा बराबर होते हैं। ये कोण अगर साठ डिग्री का है, एक तरफ साठ का बोल दिया आपने, एक तरफ तीस का बोल दिया, तो ये दो त्रिभुज यहाँ पर बनेंगे, दोनों के दोनों समकोण त्रिभुज हैं। ये अगर 30 डिग्री का है तो यहाँ बना हुआ कोण 60 डिग्री का होगा, इस तरफ बना हुआ कोण 30 डिग्री का होगा। दो ही लाइनें, केवल वो दो लाइनें काम आ रही है, केवल वो दो लाइनें काम आ रही हैं, 30 डिग्री के पास वाली भुजा और 60 डिग्री के पास की भुजा। देखो ये दे रखा है आपको 150, 30 डिग्री के पास की भुजा बड़ी होती है और बड़ा बनाने के लिए रूट तीन का गुणा करते हैं, आएगा डेढ़ सौ बटा डेढ़ सौ रूट तीन। साठ डिग्री के पास की भुजा छोटी होती है और छोटा बनाने के लिए रूट तीन का भाग देते हैं, डेढ़ सौ बटा रूट तीन, यानी ये होगा पचास रूट तीन। दोनों को जोड़ दो, पचास प्लस डेढ़ सौ, यानी आपका आंसर होगा दो सौ रूट तीन। ऑप्शन बी आपका सही जवाब दो सौ रूट तीन। चलिए इसके बाद अगला सवाल है आपके सामने मैथ से, नब्बे नंबर, नाइनटी नंबर क्वेश्चन, नब्बे नंबर सवाल। नब्बे नंबर जो क्वेश्चन लिखा है वो लिखा है बेसिक क्षेत्रफल और परिमाप से, आयत के ऊपर लिखा हुआ क्वेश्चन आपके सामने है। देखो क्या लिख रहा है क्वेश्चन, 16 सेंटीमीटर और 12 सेंटीमीटर भुजाओं वाले किसी आयत के विपरीत एक वर्त बनाया जाता है, बाहर बनाना है एक सर्कल, तो इस सर्कल का क्षेत्रफल आपसे पूछा गया है कितना होगा। आयत जिसकी आमने सामने की भुजाएं बराबर होती हैं, लंबाई और चौड़ाई आपको दे रखा है आयत के, इसके बाहर कोई सर्कल बनेगा तो इसका क्षेत्रफल आपसे पूछा गया है। तो देखो लंबाई आपको दे रखी है 16 सेंटीमीटर और एक दे रखा आपको 12 सेंटीमीटर, ये मैंने कहा चौड़ाई है। तो आपको सबसे पहले इसका विकर्ण निकालना पड़ेगा, क्योंकि जो इसके बाहर सर्कल बनेगा उसकी जो त्रिज्या होगी वो इसके विकर्ण का आधा होगी, ये विकर्ण बराबर होगा वर्त के व्यास के। तो ये विकर्ण कैसे निकालेंगे, आप पाइथागोरस थ्योरम से निकाल दो, या विकर्ण कैसे निकालते हैं आयत में, रूट ऑफ लंबाई का स्क्वायर प्लस चौड़ाई का स्क्वायर। 16 का स्क्वायर दो छप्पन और एक सौ चौवालीस, चार सौ, यानी रूट कराओगे तो ये आ जाएगा 20 आपका। विकर्ण कितना हो जाएगा, 20 हो जाएगा। त्रिज्या कितनी आ जाएगी इसकी, 10 आ जाएगी, आर का मान 10 होगा। क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, यानी 100 पाई, बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन ए। वर्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही आंसर, हाँ बिल्कुल सौ पाई। इसके बाद अगला सवाल आता है 91 नंबर क्वेश्चन, इक्यानवे नंबर क्वेश्चन, 91 नंबर क्वेश्चन। मैंने हर क्लास में रेशियो का टॉपिक शुरू होते ही ये दो कंसेप्ट बताए हैं कि अनुपात में जो सबसे अच्छा सवाल बनता है या तो बनता है सिक्कों को लेकर, तो सुबह की पारी में दिखा क्वेश्चन सिक्कों का, और इस पारी में क्वेश्चन बना आय को लेकर, इनकम को लेकर। देखो ए और बी दो व्यक्ति हैं ये, और ये हर पारी में आएंगे क्वेश्चन, अगली दोनों कल के दोनों पेपरों में मिलेंगे क्वेश्चन आपको यहां से। ए और बी की मासिक आय का अनुपात है चार अनुपात तीन, ए और बी दोनों की आय का अनुपात है चार अनुपात तीन। दोनों में से प्रत्येक छह सौ रुपए की बचत करता है, उनके द्वारा किए गए खर्चे का अनुपात है तीन अनुपात दो। खर्चा कितना है, तीन अनुपात दो।
सेम क्वेश्चन आपकी बुक में है, सेम का सेम इन्हीं नंबरों के साथ, क्योंकि पहले आया हुआ क्वेश्चन है सेम। पूछा गया है बी की मासिक आय क्या होगी, बी की आय बतानी है। देखो इसने अपनी आय चार में से तीन खर्च कर दिया, एक बचाया। इसने तीन में से दो खर्च कर दिया, एक बचाया। दोनों तरफ बचत बराबर है और दे भी बराबर रखी है। एक इकाई का मान होगा, सीधा सीधा लिख देंगे छह सौ रुपए। एक इकाई का मान बनेगा कितने रुपए, छह सौ रुपए। अगर एक ही आय पूछे छह सौ गुणा चार चौबीस सौ, और अगर बी की आय पूछे छह सौ गुणा तीन अठारह सौ रुपए। ऑप्शन बी आपका सही जवाब अठारह सौ रुपए। बी की मासिक आय होगी अठारह सौ रुपए, अठारह सौ रुपए बिल्कुल सही आंसर, बिल्कुल सही आंसर। रामअवतार ने आंसर दिया अठारह सौ रुपए, बहुत सही आंसर रामअवतार। चलिए इसके बाद अगला क्वेश्चन है आपका, अगला क्वेश्चन मैथ से आता है एक सौ अठारह नंबर। एक सौ अठारह नंबर में है एक लीटर का, हाँ एक सौ अठारह नंबर, एक लीटर का कितना प्रतिशत दो सौ मिलीलीटर होगा? एक लीटर का, हाँ देखिए ये रहा परसेंटेज का एक बेसिक आसान सवाल। एक लीटर का कितना प्रतिशत दो सौ मिलीलीटर होगा? एक लीटर में हजार मिलीलीटर होता है, एक लीटर बराबर होता है हजार एम एल, तो दो सौ जो एम एल है वो हजार का कितना परसेंट है ये पूछ रहा है बस केवल आपसे। दो सौ बटे हजार गुणा सौ, ये जीरो काट देंगे आप, ये जीरो भी कट जाएगा और यहाँ आंसर आएगा ट्वेंटी परसेंट, बीस परसेंट आपका बिल्कुल आसान सा सवाल परसेंटेज पे बना ट्वेंटी परसेंट, बिल्कुल सही जवाब संजय, बिल्कुल सही। तो ये था आप लोगों का मैथ्स का सेशन। इसके बाद अब आते हैं साइंस के सर। हाँ साइंस के क्वेश्चंस देखोगे आप लोग। हाँ संदीप सर आ रहे हैं आपके साथ।
हाँ जी, सभी को नमस्कार। मैं संदीप बंसल आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ। तो आज जो Q2 Shift में पेपर हुआ है, चलो शुरू करते हैं देखना।
मैं आपको जैसे कि साइंस से संबंधित क्वेश्चंस तो बताऊंगा ही, बाकी हिंदी और इंग्लिश के क्वेश्चंस के आंसर भी आपको टिक करवाऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने है, निम्न में से कौन सा पक्षी फास्फोरस चक्र की एक कड़ी है? फास्फोरस चक्र में कौन सा पक्षी काम आता है? हम सब जानते हैं दक्षिण अमेरिका के पेरू देश के तटों पर जो पक्षी पाया जाता है गुआनो पक्षी, जिसके बीट में सर्वाधिक फास्फोरस मात्रा होती है। इसलिए इस क्वेश्चन का सही जवाब जो जाता है option D is the correct answer, guano पक्षी। चलिए चलते हैं अगला क्वेश्चन जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो है चार नंबर का सवाल, Question number four. Question number four है, दालचीनी पादप के किस भाग से प्राप्त होती है? अगर आपने कभी किचन में खाना बनाया हो या दालचीनी का इस्तेमाल किया हो तो आपको नहीं आता हो तो ही बता दोगे। दालचीनी क्या होती है? एक लकड़ी की छाल सी जैसी होती है, उसे दालचीनी कहते हैं, अर्थात बार्क, छाल से प्राप्त होती है। इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा option A is the correct answer, चार का आंसर ऑप्शन ए। उसके बाद चलते हैं अपना अगला क्वेश्चन आएगा सेवन नंबर, सात नंबर का सवाल। सात नंबर इंग्लिश का क्वेश्चन है और क्वेश्चन क्या कह रहा है, सबऑर्डिनेट का हिंदी पारिभाषिक शब्द क्या होता है? सबऑर्डिनेट किसे कहते हैं? अपना भी तो होता है ना अधीनस्थ बोर्ड, सबऑर्डिनेट बोर्ड। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा option A is the correct answer. Question number सात इंग्लिश का क्वेश्चन है, सबऑर्डिनेट का मतलब होता है अधीनस्थ। उसके बाद हम आएंगे क्वेश्चन नंबर आठ पर और क्वेश्चन नंबर आठ भी इंग्लिश का क्वेश्चन है। Choose the most appropriate technical translation of the following word circular. Circular किसे कहते हैं? सूचना को, नोटिस को, परिक्रमा को, परिपत्र को। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब जाता है option D is the correct answer, circular को कहते हैं परिपत्र। और उसके बाद में चलते हैं हम अगले नंबर के सवाल और अगला नंबर का क्वेश्चन। अच्छा एक सवाल और रह गया अपना साइंस का, छठे नंबर पे जाइए सर। क्वेश्चन नंबर छह, क्वेश्चन नंबर छह अपन से छूट चुका है, अभी देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स साइंस का है, rheumatoid arthritis is a an disease. Rheumatoid arthritis एक किस प्रकार की बीमारी होती है? हाइपर सेंसिटिव, अति संवेदनशील होती है, नहीं होती है। कब की फंगल के कारण नहीं होती है, बैक्टीरियल जीवाणु के कारण नहीं होती है। ये एक ऑटोइम्यून सिस्टम है, स्वयं प्रतिरक्षात्मक है, अपना आप ये जनरेट होती है। इस क्वेश्चन का सही जवाब जाएगा option D is the correct answer, स्वयं प्रतिरक्षित या ऑटो इम्यून। और उसके बाद में हम चलते हैं अगला क्वेश्चन नंबर दस, वो साइंस का है और आप सभी जानते हैं RH factor is an antigen situated on the surface of. RH factor जो है, RH कारक एक प्रतिजन होता है, प्रतिजन मतलब एंटीजन, और वो कहाँ मिलता है? श्वेत रुधिर कणिक पर मिलेगा, लिम्फोसाइट पर मिलेगा, बिंबाणु पर, या तो हम जानते हैं एंटीजन कहाँ मिलता है, RH फैक्टर भी एंटीजन होता है, एंटीजन आरबीसी के सतह पर मिलते हैं। क्वेश्चन का सही जवाब होगा option is the correct answer, RBC लाल रुधिर कण। उसके बाद में चलते हैं अगला क्वेश्चन नंबर है इलेवन, वो ग्यारह नंबर का सवाल आपका हिंदी का है, आपके सामने ही है। युधिष्ठिर शब्द में कौन सा समास है? युधिष्ठिर शब्द में कौन सा समास है? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब बनेगा option A is the correct answer, Option is the correct answer, बहुब्री। तो 11 नंबर सवाल का जवाब होगा ऑप्शन ए बहुब्री। उसके बाद चलते हैं 12 नंबर का क्वेश्चन जो साइंस से संबंधित है, और आप सभी जानते हैं सुनहरा चावल गोल्डन राइस का उत्पादन लोगों में किसकी कमी को कम करने के लिए किया जाता है? तो आप जानते हैं golden rice beta carotene, carotene मतलब रेटिनॉल, रेटिनॉल मतलब विटामिन ए। और ये जो सुनहरा धान या चावल होता है ये एक हम जानते हैं जैव तकनीक से बनाई हुई एक फसल है, पादप है, आनुवांशिक फसल है, और आप अच्छे से जानते हैं क्वेश्चन का सही जवाब होगा option is the correct answer vitamin A. यह है साइंस का सवाल, बारह का आंसर ए होगा। उसके बाद में अपना अगला क्वेश्चन जो आता है क्वेश्चन नंबर पंद्रह, फिफ्टीन नंबर इंग्लिश का क्वेश्चन है, पढ़िए थोड़ा सा। फिफ्टीन नंबर इंग्लिश का क्वेश्चन क्या कह रहा है, डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच से क्वेश्चन आया है, पंद्रह नंबर का सवाल है। Choose the correct indirect form of the given sentence from the option given below. She said we were thinking of selling selling the house but we have decided not to. और इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा option A is the correct answer. She said that they had been thinking of selling the house but had decided not to. तो क्वेश्चन का सही जवाब होगा ऑप्शन ए। और उसके बाद चलते हैं हम अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर आएगा 21, 21 साइंस से संबंधित सवाल है, देखते हैं क्या है इक्कीस number question. In aquatic ecosystem the limiting factor for productivity is, जलीय पारितंत्र के लिए उत्पादकता का सीमीय मतलब सीमा कारक क्या है? अब आप खुद सोचो कि जलीय पारितंत्र में उत्पादकता हो चाहे स्थलीय पारितंत्र और कुछ कोई भी पारितंत्र हो, सबसे पहली चीज क्या चाहिए? लिमिटिंग फैक्टर, जिसकी जरूरत सबसे पहले पड़ेगी, उसके बिना वो चीज संभव ही नहीं है। उत्पादकता काय से बनेगी? प्रकाश संश्लेषण। प्रकाश संश्लेषण में क्या चाहिएगा? प्रकाश। अगर सूर्य का प्रकाश नहीं होगा तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होगी ही नहीं। तो क्वेश्चन का सही जवाब होगा option D is the correct answer. तो इक्कीस का आंसर, इक्कीस का आंसर होगा डी, प्रकाश। और उसके बाद हमें सीधे पहुंचना है क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, हिंदी का सवाल है, देख लेते हैं क्या है क्वेश्चन नंबर सेवन ट्वेंटी सेवन। Question number सत्ताईस हिंदी का क्वेश्चन है। मुसीबत के समय उपाय खोजना अर्थ को प्रकट करने वाला मुहावरा है। मुसीबत के समय उपाय खोजना, आग लगने पर कुआं खोदना, सीधे सीधे जा रहा है, इसका तो आंसर सटीक। और क्वेश्चन का सही जवाब होगा option is the correct answer. सत्ताईस का आंसर होगा ए, आग लगने पर कुआं खोदना। अट्ठाईस, आपाद मस्तक शब्द के लिए एक सार्थक वाक्यांश है। आपाद मस्तक, आपाद मस्तक, आपाद, पाद मतलब पैर, मस्तक मतलब सिर, पैर से सिर तक। क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा? Option D is the correct answer, पैर से सिर तक। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। और नेक्स्ट क्वेश्चन जो अपना जाता है क्वेश्चन नंबर चौंतीस, थर्टी फोर हिंदी का सवाल है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, थर्टी फोर ऊपर, ऊपर गया, चौंतीस और नीचे और नीचे ये गया। कपिल आम खाता है वाक्य में क्रिया है, तो चौंतीस का आंसर होगा कपिल आम खाता है वाक्य में कैसी क्रिया है? सकर्मक क्रिया है। क्वेश्चन का सही जवाब होगा ऑप्शन ए सकर्मक क्रिया। उसके बाद है पैंतीस साइंस का सवाल है।
पढ़िए। In order to get a diminished virtual and erect image the object can be placed anywhere in front of a mirror. देखो दर्पण लेंस से सुबह भी तीन से चार सवाल आए थे और अभी भी देखना आप दो तीन से चार सवाल अभी भी आए हुए हैं। तो प्रकाश है, क्योंकि मैंने कहा था फिजिक्स में आपके एक ही चैप्टर है प्रकाश, और उससे संबंधित सवाल तो आएंगे ही आएंगे। अब आप देखो कैसा इमेज चाहिए अपन को, छोटा चाहिए, आभासी और सीधा प्रतिबिंब चाहिए, तो आभासी तो सीधा बनेगा और छोटा बनेगा। अब देखो अवतल या उत्तल और दर्पण की बात कर रहा है, दोनों दर्पण हो तो कैसे बना दोगे, क्यों? क्योंकि अवतल से अगर आभासी बनाओगे तो पहली स्थिति आएगी और उसमें बड़ा बनेगा, लेकिन उसको चाहिए छोटा। और उत्तल दर्पण की बात करें, या तो अवतल या तो उत्तल गलत हो गया। समतल से आभासी सीधा तो आभासी बनता है, सीधा बनता है छोटा, तो ऑप्शन समतल भी हो सकता है। अवतल की बात करें तो अवतल में आभासी सीधा तो बन जाएगा लेकिन बड़ा बनेगा, ये भी गलत हो गया। और हमेशा सदैव उत्तल जो दर्पण होगा वो छोटा प्रतिबिंब देगा, डेफिनेटली देगा, आभासी प्रतिबिंब देगा, डेफिनेटली देगा, और सीधा प्रतिबिंब देगा। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब जाएगा ऑप्शन डी। समतल हमने क्यों नहीं लिया, क्यों? क्योंकि समतल में ज्यादातर बराबर का प्रतिबिंब बनता है, क्योंकि दर्पण की लंबाई कम से कम आधी ले ली जाती है। तो क्वेश्चन का सही जवाब होगा option D is the correct answer. चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। छत्तीस नंबर इंग्लिश का क्वेश्चन है, choose the correct antonym of the following word from the options given below. Encourage, तो एनकरेज का तो सीधा सीधा जा रहा है आंसर डिस्करेज। क्वेश्चन का सही जवाब होगा option is the correct answer. चलिए चलते हैं 37 नंबर का question. 37 question, which of the following is India's first private developed rocket. ये सीईटी ग्रेजुएट में भी सवाल आया था और हमने आपसे पहले भी उस टाइम भी कहा था सॉल्यूशन के समय कि सीईटी ग्रेजुएट के जो भी तीन चार पेपर हुए थे सबके आंसर्स देख के जाना। ये सवाल वहां भी पूछा था, सवाल यहाँ भी पूछ लिया। क्वेश्चन का सही जवाब है ऑप्शन बी, वहां भी आंसर यही था, यहाँ भी आंसर यही बनेगा। विक्रम एस भारत का निजी पहला प्राइवेट निजी क्षेत्र द्वारा विकसित रॉकेट है। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे और इसके बाद में अपना सीधा सवाल आता है उनतालीस, थर्टी नाइन नंबर, थर्टी नाइन साइंस का सवाल है। देखो सवाल सुबह भी आया था, सवाल अभी भी आ गया। क्या पूछ रहा है? Geo stationary satellite, geo stationary satellite भू स्थिर उपग्रह घूमता है, ध्रुव के ऊपर नहीं, इक्वेटोरियल होता है, विषुवत रेखा के ऊपर घूमता है, गलत। ऊंचाई जो द्रव्यमान पर निर्भर करे, द्रव्यमान का कोई लेना देना नहीं है, किसी भी ऊंचाई पर नहीं भाई, फिक्स है, छत्तीस हजार किलोमीटर की ऊंचाई पर चलेगा। क्वेश्चन का सही जवाब option is the right answer, स्थिर ऊंचाई पर, फिक्स्ड हाइट पर। चलिए चलते हैं अगला क्वेश्चन, और अगला क्वेश्चन आपका आता है फोर्टी थ्री, तिरालीस नंबर का सवाल है, साइंस से संबंधित सवाल है, सीधे सवाल है। और जब भी मैं आपको इंडियन स्पेस रिसर्च जो प्रोग्राम होता है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान, तो मैं सबसे पहले ये लाइन लिखाता हूँ, तेईस फरवरी उन्नीस सौ बासठ की बात है, और विक्रम साराभाई की अध्यक्षता में जो बनाया था INCOSPAR, Indian National Committee on Space Research, INCOSPAR का गठन किया था। और भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान कार्यक्रम के जो संस्थापक हैं या जनक है वो कौन है? डॉक्टर विक्रम साराभाई हैं। क्वेश्चन का सही जवाब क्या जाएगा? Option A is the correct answer. 43 का आंसर होगा ए। चलिए चलते हैं इसी के साथ अगले क्वेश्चन की ओर, और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपना कौन सा आता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन अपना आता है 48, साइंस का सवाल है, 48 नंबर ये गया। चारकोल शुद्ध पदार्थ से रंग निकालने के लिए प्रयोग किया जाता है। कोई भी प्योर सब्सटेंस है उस रंग अगर दूर करना हो तो चारकोल का इस्तेमाल करते हैं, बिल्कुल सही है। यह कौन से प्रक्रिया के द्वारा होता है? रिडक्शन अपचयन से होगा, ब्लीचिंग विरंजन से होगा, एब्जॉर्प्शन अधिशोषण से होगा, ऑक्सीकरण। तो इसमें क्या करते हैं, एब्जॉर्ब किया जाता है, उसको अधिशोषण किया जाता है। क्वेश्चन का सही जवाब होगा option B is the right answer. चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे और नेक्स्ट क्वेश्चन अपना आता है 53, तिरपन नंबर का सवाल इंग्लिश से संबंधित सवाल है और क्वेश्चन है choose the correct preposition. He took ages dot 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 the job. ये गया ही टुक एजेस, तो इस क्वेश्चन का सही जवाब जाएगा he took ages over the job. Question का सही जवाब होगा option D is the correct answer. चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। छप्पन नंबर का सवाल, 56 नंबर का क्वेश्चन निकालिए, हिंदी का सवाल है 56। ये क्या पुरुषवाचक सर्वनाम है। पुरुषवाचक सर्वनाम कौन रहेगा, कौन है जिसका है, कोई है, हम। तो पुरुषवाचक सर्वनाम होता है ऑप्शन ए हम। तो छप्पन का सवाल होगा, आंसर होगा ऑप्शन ए। और इसी के साथ अगला क्वेश्चन आता है उनसठ नंबर, नीचे सत्तावन उनसठ, फिफ्टी नाइन, ये गया इंग्लिश का क्वेश्चन है, choose the correct alternative which can be substituted for the given sentence. The period of life in which a person is old and weak. The period of life in which a person is old and weak. Question का सही आंसर क्या होगा? एक ही आपको यहाँ पर चूज द करेक्ट अल्टरनेटिव चुनना था, इसके लिए आंसर बनेगा सेनिलिटी। क्वेश्चन का आंसर होगा बी। चलिए चलते हैं अगला क्वेश्चन और नेक्स्ट क्वेश्चन है 61, इकसठ नंबर का सवाल आपके सामने है, वो भी इंग्लिश से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 61, आराम से 61 नंबर का क्वेश्चन ये गया। 61 क्या कहता है अपना, choose the correct option, tenders should be written in a language that is. तो इस इकसठ का आंसर जाएगा ऑप्शन सी जाएगा, brief and to the point. Question का सही जवाब होगा option C is the correct answer. चलिए चलते हैं अगला क्वेश्चन बासठ नंबर, कौन सा शब्द शुद्ध है? हिंदी का सवाल है, इसका आंसर होगा गुरुता। यहाँ पर गुरुता शब्द सही लिखा हुआ है, बाकी सब मिस्टेक हैं, गलत लिखे हुए हैं। और तिरसठ नंबर का सवाल जो है वो साइंस से संबंधित है। 63 नंबर का क्वेश्चन पढ़िए, ऐसी प्रक्रिया जिसमें कार्बोनेट एस को धातु ऑक्साइड में बदलना है, कार्बोनेट का कोई भी एस को उसको ऑक्साइड के अंदर, मतलब CO3 से ऑक्साइड O के अंदर लाना है, तो वायु की सीमित उपस्थिति में दृढ़ता से गर्म करना क्या कहलाएगा? तो in the limiting quantity of air उसको स्ट्रांगली हीट किया जाता है, वो मेथड क्या कहलाता है? क्वेश्चन का सही जवाब होगा ऑप्शन बी कैल्सिनेशन। क्वेश्चन का सही जवाब option B is the correct answer, निस्तापन कैल्सिनेशन। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे और नेक्स्ट क्वेश्चन जो अपना आता है 64 साइंस का सवाल है 64, बहुत बढ़िया सवाल है, कई बार हमने आपको बताया है। निम्न में से कौन सा एंजाइम जैव प्रौद्योगिकी में आणविक कैंची कहलाता है? रासायनिक चाकू बोलो या आणविक कैंची बोलो, आंसर क्या बनेगा? पॉलीमरेज। ये तो डीएनए है, सीडीएनए कॉपी मारता है। हाइड्रोलेज नहीं होगा, डीएनए लाइगेज सिलने का काम कर रहा है, टेलर सी वन का। क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा? Option C is the correct answer, प्रतिबंधन एंजाइम, रेस्ट्रिक्शन एंजाइम। और चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आता है अपना 67, सड़सठ नंबर का सवाल साइंस का है। सवाल क्या है? दस्त के लिए उत्तरदायी, दस्त के लिए उत्तरदायी ई कोलाई जीवाणु होता है, बिल्कुल सही बात है, लेकिन उसका पैटर्न पूछ लिया, प्रकार क्या कहलाता है? Gram negative, gram neutral, gram invasive या ग्राम पॉजिटिव। क्वेश्चन का सही जवाब होगा option is the correct answer, gram negative. ये ग्राम नेगेटिव होता है। चलिए इसी के साथ चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है सत्तर नंबर हिंदी का, सत्तर नंबर सवाल हिंदी का है। किस समूह में सही विलोम शब्द नहीं है? सही विलोम शब्द नहीं है तो गौरव लाघव सही है, तिमिर प्रकाश, तिमिर मतलब अंधकार में प्रकाश सही है, बंधन मतलब बंधा हुआ मुक्ति बिल्कुल सही है, आदि प्रारंभ, आदि भी शुरुआत होता है और प्रारंभ भी शुरुआत होता है, ये विलोम शब्द नहीं है, समानार्थी हो गए। क्वेश्चन का सही जवाब होगा option B is the correct answer. चलिए चलते हैं अगला क्वेश्चन नंबर बहत्तर, सेवेंटी टू हिंदी का सवाल है। निम्नांकित में से किसे सरकारी राजपत्र गजट में प्रकाशित किया जाता है? परिपत्र को, अनुस्मारक को, निविदा को या अधिसूचना को? क्वेश्चन का आंसर जाएगा option B is the correct answer. बेहतर का आंसर बनेगा बी, अधिसूचना। चलिए चलते हैं इसके साथ अगला क्वेश्चन तिहत्तर नंबर और चौहत्तर नंबर, दोनों के दोनों साइंस के हैं। तिहत्तर नंबर और चौहत्तर number. Which blood type is a universal donor? सर्वदाता। अब देखो ये सुबह भी आया था, सुबह वाले पेपर में तो सर्वदाता सर्वग्राही दोनों ही पूछ लिए थे। सर्वदाता कौन होता है? ओ, लेकिन ओ में कौन होगा? Positive negative? क्वेश्चन का सही जवाब option D is the correct answer, O negative. Negative अगर होगा तो माइनस को भी चला जाएगा और प्लस को भी चला जाएगा। और इसी के साथ चौथा नंबर डायमंड, हीरा क्या होता है? हीरा, graphite, fullerene, graphene, charcoal, carbon का काजल हो गया, ये सब क्या होते हैं? अपररूप एलोट्रोप होते हैं। क्वेश्चन का सही जवाब होगा option D is the correct answer, allotrope of carbon, carbon का अपररूप। इसी के साथ चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है 77, सतहत्तर नंबर का सवाल देखिए, साइंस का सवाल है। लिथियम कार्बोनेट की बात कर रहा है। लिथियम कार्बोनेट को गर्म करोगे तो क्या आएगा? देखो लिथियम कार्बोनेट क्या होता है? लिथियम होता है Li, कार्बोनेट होता है CO3, CO3 की बैलेंसी होती है 2। अब इसको आप गर्म करोगे लिथियम कार्बोनेट को तो लिथियम का ऑक्साइड बनेगा, लिथियम ऑक्साइड, Li का होता है प्लस वन, ऑक्साइड का टू, तो हो गया Li2O, और प्लस कौन सी गैस बाहर निकलेगी? CO2। तो क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा? Option D is the correct answer, Li2O lithium oxide and carbon dioxide CO2। और इसी के साथ अगला सवाल है 78 इंग्लिश का है, 78 नंबर का क्वेश्चन है, go Through the following poem and the answer question given below. O rose thou art sick, the invisible worm that flies in the night in the howling storm has found out the bed of crimson joy and his dark secret love does thy life destroy. ये एक पोएम दे रखी है। What does the worm symbolize here? Worm का मतलब यहाँ पर क्या रहेगा? तो क्वेश्चन का सही जवाब जाता है option C, death and decay. Question का सही आंसर होगा option C is the correct answer, death and decay. इसी के साथ चलते हैं अगले क्वेश्चन पे और नेक्स्ट क्वेश्चन अपना हिंदी, अंग्रेजी या साइंस से संबंधित आता है। 89 नंबर का सवाल साइंस का है, नवासी। क्वेश्चन नंबर 89, नवासी नंबर का सवाल आपके सामने है। देखिए इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा। 89, the difference between sugar molecules of DNA and RNA. बड़ा करो सर इसको आप। हाँ, डीएनए और आरएनए के शर्करा अणु में अंतर क्या होता है? डीएनए और आरएनए की शर्करा अणु, एक में डीऑक्सीराइबो शर्करा होती है, एक में राइबो शर्करा होती है। डीएनए के अंदर क्या होता है, दो नंबर के कार्बन पर केवल हाइड्रोजन होता है और यहाँ आरएनए के अंदर जो होता है वो दो नंबर के कार्बन पे OH होता है। तो दोनों के अंदर जो होगा, दो नंबर पर डीएनए में H होता है, जबकि यहाँ दो नंबर के कार्बन में आरएनए में OH होता है। तो दो कार्बन पर ऑक्सीजन का अभाव, बिल्कुल एक में हाइड्रोजन है, एक में ऑक्सीजन है, एक में हाइड्रोजन का अभाव है, यही मेन अंतर होता है। क्वेश्चन का सही जवाब जाएगा option D is the correct answer. चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे और नेक्स्ट क्वेश्चन जो अपना आता है वो है 97 साइंस का सवाल है, सत्तानवे नंबर का क्वेश्चन है, 97 नंबर का क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया सवाल है। एक रिएक्शन पूछी है, BaCl2 plus Na2SO4 से BaSO4 NaCl बन गया। देखो यहाँ Ba के साथ Cl था, SO4 आ गया, BaSO4, Na के साथ Cl आ गया, इसने इसका प्रतिस्थापन किया, इसने इसका प्रतिस्थापन किया, विस्थापन हुआ दो बार। क्वेश्चन का सही जवाब जाएगा option A is the correct answer, द्विविस्थापन। द्विविस्थापन प्रक्रिया है, डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका जो आता है वो है 104 नंबर, हिंदी का सवाल है 104 नंबर। किस शब्द में भाववाचक संज्ञा है? किस शब्द में भाववाचक, भाव कहाँ आ रहा है? होली में, हिमालय में, गाय में भाव कहाँ आता है? भावात्मक रूप से गले लगना, दोस्तों से गले लगना, मित्रता। क्वेश्चन का सही जवाब होगा option C is the correct answer. और इसी के साथ 105 नंबर इंग्लिश का क्वेश्चन है। Translate the following sentence into Hindi. लो साहब अंग्रेजी से हिंदी पूछ लिया है। Women learn English faster than man. औरतें जो होती है लर्न इंग्लिश सीखती हैं फास्टर जल्दी देन मैन, और पुरुषों से। तो क्वेश्चन का सही जवाब क्या जाता है? औरतें पुरुषों से ज्यादा जल्दी अंग्रेजी सीखती हैं। क्वेश्चन का सही जवाब होगा option A is the correct answer. चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे और तीनों सब्जेक्ट में अगला सवाल जो आता है 108 नंबर का, चलिए सर 108 प्रिज्म का सवाल है, कई बार बताया है, वर्ण विक्षेपण में सबसे ज्यादा झुकाव किसका होता है? कितनी बार आपको सवाल डिस्कस किया होगा और मैंने बताया था कि कोई प्रिज्म होगा, ये प्रिज्म होगा, कोई प्रकाश आएगा, सात रंगों में बटेगा और ये सात रंग कहाँ जाएंगे, नीचे की ओर विस्थापित होंगे। विवग्य और आंसर बनता है, सबसे ज्यादा झुकाव जो होता है नीचे की तरफ बैगनी का होता है। तो क्वेश्चन का सही जवाब इसने पूछा है प्रिज्म द्वारा सफेद प्रकाश के विक्षेपण में प्रकाश का कौन सा रंग अधिकतम विचलित होगा? क्वेश्चन का सही जवाब option D is the correct answer, बैगनी होगा। इसी के साथ चलते हैं 111 नंबर का क्वेश्चन, वो भी साइंस का है। 25 सवाल सुबह के पेपर में 23 सवाल थे साइंस एंड टेक के, और इस बार साइंस एंड टेक के आए 25। लाइन लगा रखी है साइंस ने, ध्यान रखना। साइंस एलडीसी में भी साइंस के 50 सवाल आएंगे, और देखो CET 10+2 में साइंस के 25 23, मतलब 20 प्लस सवाल आ रहे हैं, 20 से 25 के बीच। अगला क्वेश्चन है fatty liver is present in, fatty यकृत होता है क्वाशियोरकोर में, पेलाग्रा में, स्कर्वी में, मेरास्मस में। मेरास्मस में तो पूरा शरीर सूखता है, नहीं आंसर होगा। स्कर्वी की बात करें तो त्वचा पर निर्धारित करता है, पेलाग्रा में दस्त होता है, आंतों पर प्रभाव होता है। Kwashiorkor correct answer, option A is the correct answer. Kwashiorkor protein की डेफिशिएंसी हो जाती है, क्वाशियोरकोर के अंतर्गत जो होगा वो लीवर फैटी रहता है। क्वेश्चन का सही जवाब option is the right answer. चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, और नेक्स्ट क्वेश्चन अपना आता है 120 नंबर का, साइंस से संबंधित सवाल है आपका, 120 नंबर का क्वेश्चन है। देखिए क्या कह रहा है, 14 वर्ष का कोई विद्यार्थी है, आप यहीं से पता कर दोगे। मैं हर बार हर विद्यार्थी को हर क्लास में ये लिखाता हूं कि विद्यार्थी जीवन में कौन सा दोष होता है। अरे निकट दृष्टि दोष होता है, सबका माइनस का नंबर होता है। 100 में से मान लो 100 बच्चे चश्मा लगा रहे हैं ना, तो 90 से 95 बच्चों का माइनस का नंबर होगा विद्यार्थी जीवन में। और वैसे भी उसने बोल दिया 5 मीटर की दूरी से साफ नहीं पढ़ पाता, मतलब 5 मीटर तो पढ़ पा रहा है, 5 से आगे नहीं पढ़ पा रहा, मतलब पास का तो साफ दिख रहा है, दूर का नहीं दिख रहा, और पास का साफ दिखना दूर का स्पष्ट नहीं दिखना मतलब क्या हुआ है, निकट दृष्टि दोष। और निकट दृष्टि दोष के अंदर कौन सा लेंस इस्तेमाल करते हैं, अवतल लेंस। क्वेश्चन का सही जवाब निकट दृष्टि दोष होगा, अवतल लेंस होगा, answer D, correct answer D. सब कराए हुए सवाल है नोट्स में। चलिए अगला सवाल 123 नंबर, 123, ये अच्छा सवाल है और ये कहीं ना कोई कराता है ना कोई लिखाता है, क्यों? क्योंकि पैटर्न ही अलग है। वैसे बता दूं आपको आउट ऑफ सिलेबस सवाल है, लेकिन अब सवाल आया है तो देखना तो पड़ेगा। सिलेबस आपके अकॉर्डिंग टू सिलेबस ये क्वेश्चन नहीं है। और क्वेश्चन है XCFI plus IN की संरचना क्या होगी, तो मैं आपको बता दूं क्वेश्चन का सही आंसर होगा option A is the correct answer. XC यहाँ पर जो होता है सेंटर में होता है, एक एफ, दूसरा एफ, तीसरा एफ, चौथा एफ, पांचवा एफ और एक प्लस दे रखा है, इसका मतलब ये यहाँ पर मुक्त मॉलिक्यूल रहेगा, मतलब आयंस इलेक्ट्रॉन रहेंगे फ्री। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब जाएगा ऑप्शन ए, वर्ग स्क्वायर पिरामिडिकल, वर्ग पिरामिडीय। इस संरचना को कहते हैं वर्ग पिरामिडीय, क्यों? क्योंकि यहाँ से ये वर्ग का निर्माण हो जाता है और पिरामिड बन जाते हैं, एक ऊपर एक ऐसे नीचे, तो वर्ग पिरामिड होगा। चलिए अगला क्वेश्चन आता है 128, साइंस का सवाल है। 128 नंबर का सवाल जो आने वाला है वो आपके आज के दिन जो पहली शिफ्ट में पेपर हुआ था उसमें भी सवाल आया था और इसके अंदर भी सवाल आया हुआ है।
सर जी कल के एग्जाम के लिए क्या पढ़ें, ये क्वेश्चंस पढ़ लो सीईटी के। देखो अब नोट्स पढ़ने का टाइम तो बचा नहीं है, कल आपका पेपर है पहली शिफ्ट चाहे दूसरी, नोट्स पढ़ पाओ तो पढ़ लो, क्योंकि देखो इसमें भी आपके पहले शिफ्ट में भी तेईस सवाल आए थे तो अठारह बीस सवाल आपके नोट्स, और इसमें भी लगभग अठारह के करीब, बीस तो नहीं है पर जो है सो सत्य है, अठारह उन्नीस के करीब आपके नोट्स के अंदर मिल जाएंगे। पर अब समय बचा नहीं है कल वाले के लिए। हाँ, जिनका पेपर ग्यारह को अभी भी वक्त है, साइंस क्लियर करनी है, नोट्स पढ़ जाओ। पच्चीस सवाल भी आए तो पंद्रह से बीस हो गए तो समझ लो बहुत बड़ी बात है, वो भी कर डालोगे आप, और इतने सवाल नोट्स से आए रहे। और नहीं पढ़ पाते हो तो भैया सीईटी ग्रेजुएट हुआ, एलडीसी के प्रीवियस क्वेश्चंस हुए, खूब रिपीट हो रहे, और ये जो दो पेपर हुए तो ये सब क्वेश्चंस कर जाओ, प्रैक्टिस लास्ट टेस्ट के क्वेश्चंस पढ़ लो, इतना ही टाइम बचा है आपके पास, नोट्स तो क्या क्या ही पढ़ोगे आप। चलो अगला सवाल, ये आपके सुबह के पेपर में भी आया था, विपरीत लक्षणों वाले जीन के जोड़े को क्या कहते हैं, और मैंने आपको सुबह भी आंसर बताया था, एलील कहते हैं। एलील अंग्रेजी शब्द दे दिया, हिंदी में कहते हैं इसे युग्म विकल्पी। हिंदी में क्या बोला जाता है इसे, युग्म विकल्पी कहते हैं, और इंग्लिश में कहते हैं एलील्स। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, और नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है 130 नंबर का सवाल। 130, any kind of letter, English का सवाल है, any kind of letter generally ends with, any kind of letter generally ends with, 130। कोई भी लेटर है वो कौन किस चीज के साथ में खत्म होता है, सिग्नेचर, हेडिंग, सैल्यूटेशन या सब्सक्रिप्शन। तो हमेशा खत्म किसके साथ होता है, सब्सक्रिप्शन के साथ। Option B is the correct answer. 130 का आंसर जाएगा बी। इसी के साथ अगला क्वेश्चन आता है 139, हिंदी का सवाल है एक सौ उनतालीस। चलिए सर एक सौ उनतालीस नंबर का सवाल आपके सामने है, और क्वेश्चन क्या कह रहा है, किस शब्द में समास संबंधी अशुद्धि है, किस शब्द में समास संबंधी अशुद्धि है, समास संबंधी अशुद्धि, चक्रपाणि, अहोरात्र, योगीराज, नवरात्रि। क्वेश्चन का आंसर जाता है option D is the correct answer, Navratri. इसमें समास संबंधी अशुद्धि बताई गई है। चलिए चलते हैं, अगला क्वेश्चन है 141, 141 इंग्लिश का सवाल है, choose the correct option for the passive construction है, everyone calls him a peace maker. 141 का आंसर क्या बनेगा, he is called a pace maker, peace maker. Option B is the correct answer. Everyone calls him a peace maker, और यहाँ पर बोल रहा है कि पैसिव कंस्ट्रक्शन क्या बनेगा, he is called a peace maker. तो ऑप्शन बी यहाँ पर सही बताया गया है 141 का। चलिए चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है 142, अन्वेषण शब्द का सही संधि विच्छेद है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा, हिंदी का सवाल है, अनु प्लस एषण। Option B is the correct answer 142 का। और इसी के साथ आता है अपना अगला सवाल 144, 144 सवाल इंग्लिश का है। क्वेश्चन क्या कहता है, fill in the blank with appropriate determiner from the options given below, dot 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 dash दे रखा, पेन विल डू. तो 144 का आंसर जाता है any. Option A is the correct answer, any pen will do, any pen will do. और इसी के साथ अगला सवाल है एक सौ उनचास नंबर भी इंग्लिश का क्वेश्चन है, थोड़ा सा नीचे आइए सर।
Fill in the blank with the correct, fill in the blank with the correct option. The teacher taught us that the earth dash round. तो the earth is, the earth were round, तो ये तो गलत हो गया। अर्थ आर राउंड, पृथ्वी तो एक है। अर्थ वाज थी, अर्थ इज राउंड, तो option D is the correct answer. Teacher ने हमको पढ़ाया कि अर्थ राउंड है, थी थोड़ी ना, अभी भी ये पृथ्वी तो रहेगी, है ना। तो option D is the correct answer. और ये लो आपका डेढ़ सौ नंबर का फिर से साइंस का सवाल, दर्पण लेंस का, लेंस का सवाल है। डायरेक्टली लेंस का सूत्र पूछा गया है और आप जानते हो लेंस का सूत्र क्या होता है, एक बटा एफ बराबर एक बटा बी माइनस एक बटा यू. क्वेश्चन का सही जवाब होगा। अगर आप यहाँ प्लस करते हो तो ये बन जाएगा दर्पण का, और अगर आप माइनस करते हो एक बटा एफ बराबर एक बटा बी माइनस एक बटा यू. क्वेश्चन का सही जवाब क्यों? क्योंकि लेंस का फॉर्मूला पूछा गया है, one upon F is equals to one upon B minus one upon U, correct answer B. तो देख लो, अब मैं तो हिंदी और इंग्लिश की मैंने आंसर आपको जरूर टिक कराए हैं, पर अपन तो विज्ञान वाले आदमी है, साइंस वाले, तो साइंस में आपके कंप्लीटली 25 क्वेश्चंस अटेम्प्ट हैं यहाँ पर, और 25 में से लगभग लगभग 15 से 20 सवाल भी आपने अच्छे कर दिए होंगे अगर आपने नोट्स पढ़े हुए होंगे। हाँ, दो तीन सवाल तो बिल्कुल ही आउट ऑफ सिलेबस थे, वो उनका तो क्या ही कर सकते हैं, आगे तो आगे कह नहीं सकते कुछ भी, तो अभी भी सतर्क रहे। मैं बार बार ये बोल रहा हूँ, 5 तारीख वालों के लिए तो समय नहीं बचा, लेकिन 11 तारीख का जिनका एग्जाम है अभी भी 5 से 6 दिन बचे हुए हैं, पढ़ डालो। कंप्यूटर के सर हैं अभी आ रहे हैं, ठीक है ना। अब कंप्यूटर सब्जेक्ट बची है आपको आंसर्स देने के लिए, तो सर अभी आ रहे हैं, इंतजार कीजिए, बने रहिए, धन्यवाद।
नमस्कार दोस्तों, आप देखिए अब जो क्वेश्चंस हम देखेंगे वो देखेंगे कंप्यूटर साइंस, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है कंप्यूटर का, देखिए वी लुकअप फंक्शन कार्य करता है। यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा गया, वी लुकअप फंक्शन क्या कार्य करता है।
अब यहाँ पे दे रखा है, हमें दे रखा है lookups of text that contain V. तो हमें यहाँ पे पता है दो सेल्स को एकदम समानता के लिए देखता है, नहीं मिलने जुलने वाले रिकॉर्ड्स ढूंढता है। तो यहाँ पे ध्यान रखना कौन सा ऑप्शन राइट होगा, डी ऑप्शन, यानी कौन से इससे रिलेटेड रिकॉर्ड ये देखता है। यानी वी लुकअप का मीन्स क्या है, वर्टिकल। क्या होता है, वर्टिकल, यानी कॉलम को सर्च करता है। यहाँ पे कैसे सर्च करता है, कॉलम वाइज। और एक फंक्शन और होता है इसका, कौन सा होता है, एच लुकअप। कौन सा होगा, एच लुकअप। और ये किसके लिए होता है, हॉरिजॉन्टल के लिए होता है। किसके लिए होगा, हॉरिजॉन्टल के लिए। यानी रो की बात करेंगे तब कौन सा आता है, तब आता है यहाँ पे एच लुकअप फंक्शन आता है। तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन राइट हो जाएगा, डी ऑप्शन राइट होगा, फाइंड रिलेटेड रिकॉर्ड्स। ठीक है, डी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसके बाद है थर्टी वन। देखिए क्वेश्चन है यहाँ पे लॉजिकल ऑपरेटर्स का उदाहरण है यहाँ पे, ठीक है। और अब यहाँ पे दे रखा है प्लस दे रखा है, प्लस तो आपको पता है कौन सा है, अर्थमेटिक का है, ठीक है, कौन सा है, अर्थमेटिक, तो ये तो होगा नहीं ये। इसके बाद यहाँ पे ये जो है, यहाँ पे ये भी नहीं होगा, ये किसका है, रिलेशनल का, ठीक है, किसका है, रिलेशनल ऑपरेटर का। और इसके बाद ये जो है इफ जो है यहाँ पे, ये होता है फंक्शन होता है, यहाँ पे कौन सा होता है, फंक्शन होता है, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पे ये जो होता है एक्सक्लूसिव और, और ये एक्सक्लूसिव और, इसके अलावा यहाँ पे और, नॉट, एंड, ये सारे के सारे कौन से होते हैं, लॉजिकल ऑपरेटर होते हैं। तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन राइट होगा, सी ऑप्शन राइट होगा इसका। कौन सा होगा, सी ऑप्शन। वैसे हो सकता है कि यहाँ पे इफ फंक्शन भी होता है, ठीक है, और कौन सा फंक्शन होता है, लॉजिकल फंक्शन होता है, ये कौन सा होगा, लॉजिकल फंक्शन होता है, ठीक है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन राइट होगा, एक्सक्लूसिव और, ठीक। इसके बाद है नेक्स्ट है forty five, forty five, forty five, हाँ ठीक। देखिए इसके बाद नेक्स्ट है फोर्टी फाइव। अब ये दे रखा है जब एक प्रणाली में इनपुट प्रोसेस आउटपुट पहले से पूरी तरह ज्ञात हो वह प्रणाली कहलाती है। तो ध्यान देना यहाँ पे दे रखे हैं ऑप्शन दे रखे हैं क्लोज का, संभावित, और यहाँ पे डिटर्मिनिस्टिक और ओपन, ठीक है। तो इस वाले की जब बात करते हैं तो ये क्वेश्चन अगर देखा जाए ना तो ये बेसिक में आता ही नहीं है क्वेश्चन, क्योंकि ये जो क्वेश्चन है ये एक बुक आती है सैड की, उसमें से है ये वाला। टाइप्स ऑफ सिस्टम की बात करते हैं तब यहाँ पे हम इसकी बात करते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा सी ऑप्शन राइट होगा, यानी कौन सा होगा, सी ऑप्शन, डिटर्मिनिस्टिक। क्योंकि हमें यहाँ पे देखो ध्यान देना एक चीज यहाँ पे आपको दे रखा है, जब आपको यहाँ पे आउटपुट की जब भी बात की जाती है तो आउटपुट पहले से ही आपको ज्ञात हो तो हम किसकी बात करते हैं, डिटर्मिनिस्टिक की। और जब आपको यहाँ पे प्रोबेबिलिटी की बात करते हैं यहाँ पे, तब हम किसकी कौन सी बात करते हैं, ये वाला। और इसकी जब बात करते हैं ओपन की, तो ओपन का मीन्स क्या है कि वो जो है किसके साथ इंटरेक्ट है, एनवायरमेंट के साथ। और क्लोज की बात करते हैं तो एनवायरमेंट के साथ इंटरेक्ट नहीं है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा सी ऑप्शन राइट होगा, डिटर्मिनिस्टिक। कौन सा होगा, डिटर्मिनिस्टिक। इसके इसके बाद है यहाँ पे नेक्स्ट 46। देखिए 46 है यहाँ पे, एक कार्य को आदेशों की श्रृंखला में अनुवाद करने की एक प्रक्रिया है जिन्हें कंप्यूटर उस कार्य को करने के लिए उपयोग करेंगे। अब देखिए ध्यान देना, यहाँ पे कंप्यूटर, यहाँ पे हमने कहा कि कंप्यूटर एग्जीक्यूट करेगा। अब किसको एग्जीक्यूट करता है कंप्यूटर, तो यहाँ पे दे रखा है सिस्टम एनालिसिस, कोडिंग, मेंटेनेंस और सिस्टम डिजाइन। तो यहाँ पे जब बात की जाए यहाँ पे, तो आपको पता है कि कोडिंग जो होती है, कोडिंग को यहाँ पे हम बात करते हैं, कोडिंग जो है वही कंप्यूटर यहाँ पे एग्जीक्यूट करता है। तो यहाँ पे अगर आपको दे रखा होता, प्रोग्रामिंग भी दे रखा होता, तो भी यहाँ पे आपका राइट आंसर कौन सा होता है, प्रोग्रामिंग। किसकी बात करता है, प्रोग्रामिंग। तो कौन सा ऑप्शन राइट हो जाएगा, बी ऑप्शन राइट होगा यहाँ पे, कोडिंग। ठीक है, ठीक है, नेक्स्ट देखिए, और ये क्वेश्चन तो देखिए आप, कंट्रोल प्लस वाई, इसका यूज पूछा गया है, क्या प्रयोग किया जाता है कंट्रोल प्लस वाई का। ऑप्शन हमारे सामने गिवन है, ये देखिए, अगर डॉक्यूमेंट को क्लोज करना हो तब हमें पता है डॉक्यूमेंट को क्लोज करने के लिए हम किसका यूज करते हैं, कंट्रोल प्लस डब्ल्यू का। ठीक है, और इसके बाद हमें दे रखा है रीडो और रिपीट लास्ट एक्शन, तब इसकी जब बात की जाए तो यहाँ पे कंट्रोल प्लस वाई, और अंडू की बात की जाए यहाँ पे कंट्रोल के साथ जेड। ठीक है, और अलाइन ए पैराग्राफ, यहाँ पे कितने अलाइनमेंट होते हैं, चार होते हैं अलाइनमेंट के लिए। तो यस, यहाँ पे जो राइट आंसर होगा, कौन सा राइट आंसर होगा, बी ऑप्शन राइट होगा, रीडो। किसके लिए होता है, रीडो के लिए। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा बी। ठीक है, कौन सा होगा, बी ऑप्शन। ठीक है, अलाइन की जब बात की जाती है यहाँ पे, अलाइन के आपको पता है कि अलाइनमेंट के लिए यहाँ पे control plus R right align के लिए होता है। ठीक है, किसके लिए होगा, राइट अलाइन के लिए। और ऐसे यहाँ पे control plus L left align के लिए, किसके लिए होगा, लेफ्ट अलाइन के लिए। और ऐसे हम यहाँ पे बात करें कंट्रोल प्लस और control plus E central alignment के लिए। ठीक है, सेंट्रल अलाइनमेंट के लिए। और ऐसे यहाँ पे हम बात करें control plus control plus J justify के लिए। तो ये तो आपके किसके होते हैं, पैराग्राफ अलाइनमेंट के। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा है, रीडो के लिए या रिपीट लास्ट एक्शन के लिए कौन सा यूज किया जाता है, वाई, कंट्रोल प्लस वाई।
इसके बाद है क्वेश्चन नंबर 82, इनपुट से आउटपुट में परिवर्तन किसके द्वारा होता है, ठीक है। और आपको यहाँ पे दे रखा है, एक तो देखो ये आप, आप देखोगे ये तो किसके लिए होता है, पावर सप्लाई के लिए होता है। किसके लिए होता है, यूपीएस पावर सप्लाई के लिए होता है। तो ये ऑप्शन तो हमें पता नहीं होगा। अब यहाँ पे दे इनपुट और आउटपुट यूनिट, तो इसने कहा कि अगर इनपुट को अगर आउटपुट में हमें बदलना हो, कन्वर्ट करना हो, तो किसकी रिक्वायरमेंट होती है हमें, तो इनपुट आउटपुट यूनिट होगा नहीं। और पेरिफेरल डिवाइसेस कौन सी होती हैं, इनपुट आउटपुट डिवाइसेस को ही हम क्या कहते हैं, पेरिफेरल डिवाइसेस कहते हैं। क्या कहेंगे, पेरिफेरल। लेकिन यहाँ पे कौन सा राइट आंसर हो जाएगा, बी ऑप्शन राइट होगा। कौन सा होगा, CPU, central processing unit, CPU, B option, क्योंकि इसी का कार्य होता है, इसका कार्य क्या होता है, इनपुट को आउटपुट में चेंज करने का, ठीक है। देखिए इसके बाद है 92 क्वेश्चन, और क्या है यहाँ पे शेषफल या रिमाइंडर निकालने के लिए एमएस एक्सेल में कौन सा फंक्शन काम में लिया जाता है, ठीक है। ऑप्शन दे रखे हैं मोड, इंट, फैक्ट और डिव, ठीक है। डिव नाम का कोई फंक्शन होता ही नहीं है एक्सेल में, ठीक है। डिवीजन के लिए डिव नाम का फंक्शन नहीं होता, आपको सीधा डायरेक्ट किससे निकालना होता है, डिवीजन से। इसके बाद ये जो फंक्शन है ये होता है फैक्टोरियल निकालने के लिए, किसके लिए होगा, फैक्टोरियल, ठीक है। और इसके बाद ये जो होता है इंटीजर वैल्यू निकालने के लिए, किसके लिए होता है, इंटीजर वैल्यू अगर फाइंड करनी हो तब हम कौन से फंक्शन का यूज करते हैं, इंट का, ठीक है। और ये जो फंक्शन होता है ये किसके लिए होता है, रिमाइंडर के लिए होता है। जैसे मान के चलो अगर ये इस तरह से दे रखा होता मोड, और यहाँ पे दे रखा होता जैसे सपोज that ये 14 दे रखा होता और ये 3 दे रखा होता, तो यहाँ पे जब क्या करता 14 और 3 की जब बात करता यहाँ पे, तो यहाँ पे 14 3 से डिवाइड होता और कितना रिमाइंडर आता, 2 रिमाइंडर आ जाता इसका, ठीक है। तो यहाँ पे किसके लिए होता है, मोड होता है रिमाइंडर के लिए। तो कौन सा ऑप्शन राइट हो जाएगा, ए ऑप्शन राइट होगा इस क्वेश्चन का, मोड, ठीक है। तो मोड मतलब जैसे 14 है, 3 से डिवाइड किया तो यहाँ पे रिमाइंडर कितना आएगा, 2 रिमाइंडर आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन इसका मोड यहाँ पे राइट आंसर होगा। इसके बाद हाँ 93 देखिए, इसके बाद है यहाँ पे 93, which of the following is not one of power point view. और मॉर्निंग वाली शिफ्ट में आपने देखा होगा कि प्रेजेंटेशन का यही क्वेश्चन आया था यहाँ पे, ठीक है। और आपने देखा होगा वहां पे ऑप्शन दे रखे थे यहाँ पे, आपको पता है यहाँ पे कौन सा व्यू नहीं होता, कौन सा व्यू नहीं होता, कौन सा नहीं होता, देखिए ध्यान देना। अगर हम आउटलाइन व्यू की बात करें यहाँ पे, किसकी बात करें, आउटलाइन व्यू की बात करें यहाँ पे, तो आउटलाइन जो व्यू है यहाँ पे, ये तो होता है आउटलाइन व्यू, लेकिन ये बाद वाले वर्जन में मिलेगा आपको, ठीक है। स्लाइड शो व्यू भी होता है, ठीक है, ये भी होगा, नहीं पूछा है, ये भी होता है। स्लाइड व्यू कौन सा होता है? स्लाइड व्यू आपका कौन सा होता है? नॉर्मल व्यू को ही हम क्या कहते हैं, जो नॉर्मल व्यू होता है उसी को हम क्या कहते हैं यहाँ पे, स्लाइड व्यू कहते हैं। क्या कहेंगे? स्लाइड व्यू। तो ये भी होता है, स्लाइड व्यू भी होता है, आउटलाइन व्यू भी होता है, स्लाइड शो व्यू भी होता है। कौन सा व्यू नहीं होता? प्रेजेंटेशन व्यू नहीं होता। तो कौन सा राइट आंसर हो जाएगा? बी ऑप्शन राइट होगा, प्रेजेंटेशन व्यू नहीं होता है, ठीक है। मॉर्निंग वाले क्वेश्चन में पूछा गया था स्लाइड व्यू जो है वो कौन सा है? नॉर्मल व्यू को ही हम क्या कहते हैं? स्लाइड व्यू कहते हैं। आउटलाइन व्यू आपके जब देखोगे ना बाद वाले वर्जन हैं जिनमें आपको कौन सा दे रखा है, आउटलाइन व्यू दे रखा होता है, ठीक है। तो कौन सा? बी ऑप्शन राइट होगा। देखिए इसके बाद यहाँ पे नेटवर्किंग का क्वेश्चन दे रखा है यहाँ पे 98, और क्वेश्चन क्या है यहाँ पे, जानकारी को संचार माध्यम या चैनल पे भेजने की दर या रेट क्या कहलाती है? The rate at which information is transferred in in a communication channel. तो यहाँ पे देखो पिक्सल आपके किसके लिए होता है, पिक्सल यहाँ पे आप ध्यान देना, यहाँ पे पिक्सल किसके लिए होता है, मॉनिटर की जो स्क्रीन पे जो ए, हम कहें टाइनी जो डॉट्स होते हैं, छोटे छोटे जो बिंदु होते हैं, उनको क्या कहते हैं, पिक्सल कहते हैं। और यहाँ पे नैनो रेट होगा नहीं, अब कंफ्यूजन यहाँ पे होते हैं बिट रेट और बॉड रेट। तो इस क्वेश्चन का राइट कौन सा हो जाएगा, बॉड रेट, ठीक है। तो कौन सा हो जाएगा, बॉड रेट। बिट रेट क्या होती है, जब आप देखते हो यहाँ पे, जैसे आप देखते हो यहाँ पे एक सेकंड में कितने यहाँ पे ट्रांसफर हुए, तो जैसे एमबीपीएस, केबीपीएस, तो ये क्या आते हैं यहाँ पे megabit per second, kilobit per second. तो यहाँ पे राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, डी ऑप्शन राइट होगा, बॉड रेट, ठीक है। ठीक, इसके बाद देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर है 102, माइक्रोसॉफ्ट क्लिप गैलरी का यूज या प्रयोग किस लिए किया जाता है। यहां पे आपको दे रखा है स्पेल चेक करने के लिए। स्पेल चेक करने के लिए आप देखते हो ये जो मिलता है वो कौन से मिलता है, रिव्यू टैब में मिलता है। किसे मिलता है, रिव्यू टैब में, ठीक है। और इसके लिए जो स्पेल चेक करने के लिए जो कीज होती है कौन सी होती है, एफ सेवन। कौन सी की होती है, एफ सेवन। तो ये तो आपका होगा नहीं यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे दे रखा है स्लाइड को हटाने के लिए। अब स्लाइड को हटाने के लिए आप देखोगे इस गैलरी में स्लाइड को हटाने का कोई मतलब निकलता ही नहीं है यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद वर्ड आर्ट की जब भी बात करते हैं तो वर्ड आर्ट आपका किसके लिए होता है, आपको पता है कि जब डेकोरेटिव टेक्स्ट की बात की जाती है यहाँ पे, डेकोरेटिव टेक्स्ट की जब बात की जाती है यहाँ पे, डेकोरेटिव टेक्स्ट की बात की जाती है तब हम किसकी बात करते हैं यहाँ पे, सजावटी टेक्स्ट की बात करते हैं तो वर्ड आर्ट की बात करेंगे। तो ये ऑप्शन किसमें नहीं होता, ये ऑप्शन यहाँ पे नहीं होता। तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, to add clip art images या पिक्चर, बी ऑप्शन राइट होगा। कौन सा होगा, बी ऑप्शन, ठीक है।
ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है 135 क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 135, डिवाइसेस आर डेटा और इंस्ट्रक्शन सीपीयू को उपलब्ध कराने में लगने वाला समय क्या कहलाता है यहाँ पे, ठीक है, लगने वाला समय क्या कहलाता है यहाँ पे। जब आप देखते हो यहाँ पे एक्सेस टाइम क्या बताता है आपको, जितना एक्सेस टाइम आपका कम होगा तो उसको पढ़ने में उतना ही या लिखने में कम समय लगता है। तो यहाँ पे जब बात की जाए क्लॉक स्पीड जो है, क्लॉक स्पीड की जब भी बात की जाती है तो हम किसमें, हर्ट्ज में यहाँ पे मेजर करते हैं। यहाँ पे, यहाँ पे जो ऑप्शन जो राइट होगा कौन सा होगा, एक्सेस टाइम होगा यहाँ पे, यानी जब आप रीड और राइट करते हो कितना समय लगा है वो समय ज्ञात करने के लिए हम किसका यूज करते हैं, एक्सेस टाइम का यूज करते हैं। तो बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट होगा, ठीक है, कौन सा होगा, बी इस क्वेश्चन का राइट हो जाएगा, ठीक है। तो ये टोटल जो क्वेश्चंस आए थे वो टोटल क्वेश्चंस आए थे यहाँ पे 11 क्वेश्चंस, मॉर्निंग की शिफ्ट में भी 11 क्वेश्चंस थे। यहाँ पे दो क्वेश्चंस आपके जो थे वो थे, यहाँ से हम बात करें सिस्टम एनालिसिस एंड डिजाइन का जो सब्जेक्ट है वहां से रिलेटेड थे, तो वो मैं कह सकता हूँ कि बहुत डिफिकल्ट लेवल पे थे दो क्वेश्चन। तो बाकी 9 क्वेश्चंस आप अगर थोड़ी अच्छी तैयारी करते हो तो 9 के 9 क्वेश्चंस आप कर सकते थे, ठीक है। और ठीक है, ठीक है, और आपके सारे 150 क्वेश्चंस कवर हो गए शायद, ठीक है।